हाई गाईज, येस, येस, now everything is fine, ठीक है जी, नोडिफिकेशन आ गया होगा आप लोगों को that we are like, फड़ा फट, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं graph marathon, ठीक है, graph marathon में, ये graph marathon में tentatively 83, 83 plus 2, 85 graphs बनाने हमें, पूरा का पूरा से लेपस graphical format बेज़ बर cover करना है, सारे के सारे optimization वाल हैं, ठीक है जी, देखिए, यहाँ पर already एक pre-printed format है, याने कि मैंने खुद बनाया ये format, काफी लोगों के पास already बनाऊ होगा, नहीं बनाऊ होगा, तो बेटा, कुछ ही नहीं करना, आपको measure draw करते जाने, एक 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 में आपके साथ का और करना वाला हो, तो मैंने तो already बना ठीक है जी, तरीके से करना है अपने को, ओके फ्रेंड्स, ओके, ओके, ठीक है जी, येस, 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 I know, एक गलत चैनल पर चला गया था, गलत चैनल पर, as in मैंने से कुछ और महाँ पर प्रेस हो गया था बटन, चले जी, finally हम start करते हैं, now we can't waste the time, हमने already start कर दिया है, तो भ से, utility के chapter में जितने भी graph आएंगे हम cover करेंगे, और ये आपके लिए संजीवनी booty की तरह काम करने वाली है, क्यों मैटा संजीवनी booty की तरह क्यों, क्योंकि आप इसको भी देखके पूरे syllabus को समझ सकते हैं, जितना भी technical part आने वाला है, सारा का सारा technical part हमने graphical format में भी cover कर लिया तो ये बहुत ही अधुर चीज आपके साथ होने वाली है, येस, येस, मुझे किसे student नहीं recommend किया था, कि सर graphical भी होना चाहिए, तो चलिए जी आप लोगों के लिए graphical भी हमने बना दिया गया, ठीक है, तो भाया अब आपके doubts queries कम लूँगा मैं, 10 chart हो जाने के बाद queries लेंगे बहुत simple है, 10 chart then query just one second चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहला ग्राफ आपको बनाना है टोटल यूटिलिटी और मार्जिनल यूटिलिटी का ग्राफ तो भाईया मेरे सामने चैट्स हैं लेकिन मैं चैट्स को एकदम एंड में एंटर्टेन करूँगा तो अभी हम बनाने वाले बेटा कम से कम आपको रिक्वाइर्मेंट है दो कलर के पैन की और एक स्केल और पैंसिल और इरेजर की भी ऑपियसली चलिए आप सभी को पता है टोटल यूटिलिटी का ग्राफ कुछ ऐसा रहेगा और टोटल यूटिलिटी कुछ इस तरीके से जाने वाली है और जब ये ग्राफ इस तरीके से आएगा ये आपका टोटल यूटिलिटी रहेगा और ये आपका मार्जिनल यूटिलिटी रहेगा तो जब आपका मार्जिनल यूटिलिटी जीरो रहेगा तब आपका टोटल यूटिलिटी मैक्सिमम रहेगा तो अगर आप इसको पॉइंट करना चाहते हैं तो आप कुछ इस तरीके से इसको plot कर सकता है ठीक है यह exactly तो नहीं आएगा मेरा जी तो भाईया यह रहा आपका graph total utility and marginal utility तो यह graph थोड़ा अलग रहता है जब आपका zero consumption रहेगा तो total utility, marginal utility zero इसलिए अपने unit number one से start किया जैसे unit number one आप consume करेंगे total utility और marginal utility equal रहेगा उसके बाद marginal utility decline होगा, total utility increase होगा at decreasing rate जब marginal utility zero total utility maximum उसके बाद उसने चालू कर देना है, तो यह बहुत important graph आपके लिए बेटा ठीक है, 83 graphs है चलिए, हो गया बेटा यह graph हो गया is it done? yes sir, आगे बढ़ते हैं इसके बाद आपन देखते हैं indifference curve indifference curve को तो आप already जानते हैं indifference curve is a downward sloping curve moving from left to right, क्या represent करता है sir, equal satisfaction represent करता है, क्या represent करता है बेटा equal satisfaction represent करता है तो आईए, चलिए, indifference curve निकालते हैं तो let's say, this is your indifference curve indifference curve represent combination of two commodity which gives equal satisfaction so if these are three points, point A point B and point C, तो यह तीनो point, तीनो point represent करता है, combination और यह आपको देंगे equal satisfaction, ठीके मैं बेटा, अपनी speed से अपने आप ही आगे बढ़ते जाऊंगा, अगर आपको कोई query रहे तो ही मैं को आप type कर देना, फिर मैं आपके लिए रुखूंगा तो भई यह indifference curve क्या होता है, indifference curve represent combination of commodities which gives you equal satisfaction, ओके यहां तक clear है, तो सर देखो कितना must दिख रहा है, कितना भारी दिख रहा है अपने कोई इसके अंदर जैहिन बेटा, जैहिन मेरे जैहिन बोलने से क्या होगा, दिल में है मेरे भाव मा आई यह साब budget line draw करते हैं budget line क्या है सर, budget line represent combination of two commodity जो full spending represent करती है, so any point lying on budget lines represent full spending so मैं एक काम करता हूँ, मैं एक ऐसी line draw कर देता हूँ, so this is your budget line, any point lying on this budget line represent full spending, तो भाईया यहां पर अगर मानलो point A है point B है, point C है तो A, B, C full spending है let's say this is a point O O is overspending and this is point U U is equals to under spending sir, तो first time, हाँ, अब बहुत अच्छे से use करना है, यह graph आप लोगों के लिए तब साथ में रहने वाले है, सिर्फ समझाना नहीं, इसको secure भी करके रखना है, अपने को तरीके से समाल के रखना है, ठीक है इसको समाल के रखना है हमें, समाल के कहा रखेंगे तरफ, अब रखना है, जहाँ भी रखना है, रखना है सर आगे, अब equilibrium, सर इंडिफरेंस कर के बाद न, एक चीज रह गई हमसे, इंडिफरेंस मैप, तो चलिए, इंडिफरेंस मैप भी बनाते हैं, इंडिफरेंस मैप के लिए अब जितने जादा कलर यूज़ करेंगे, उतना अच्छा है, सर लेट से, इस इस यर आई सी टू, लिजए, कोई बात ने, आपके सीक्वेंस आगे पीछे हो जाए, तो इसको थी नमबर दे देना, इसको बोलना I.C.1 और इसको बोलना I.C.3, I.C.123, ठीके, सर, कितना अच्छा लग रहा है, ना देखकर ही कितना भार ही लग रहा है, देखकर ही मस्त लग रहा है, एक तम, तो फिर तो class attend करके मतलब भी नहीं न दोस्त अगर आपको ये भी PDF में convert करके मुस्त पेकी चाहिए तो class करके मतलब भी क्या फिर एंट भी PDF ही देख लेता है मैं मेनत कर रहा हूँ तुम भी करो चलिए सर हो गया ये indifference map भी हो गया यहाँ पर देखो summary भी लिखते हैं अपन higher I see more satisfaction lower I see lower satisfaction खुद के हाथ से लिखो satisfaction आएगा अच्छा बना रहे हो आरा कौन बात नहें बना लीजिए ठीक है जी स्री निवास की इच्छा है स्री निवास की आग्या को मैं टाल नहीं सकता स्री निवास की इच्छा को हम टाल नहीं सकते स्री निवास सब कुछ हो जाने के बाद हम ये आपको PDF फॉर्मेट में दे देंगे लेकिन आपको एक हमारी इच्छा पूरी करनी पड़ेगी कि आपने इमानदारी से ड्रॉ किया है या नहीं हमको दिखाना पड़ेगा ठीक है जी आन में पता नहीं क्या हो गया बेटा चली जी आगे बढ़ते हैं तो सर हाईयर आईसी मोर सैटिस्टेक्शन लोवर आईसी लोर सैटिस्टेक्शन तो भई या हमने क्या कैसी का टोटल यूटिलिटी मार्जिनल यूटिलिटी देख लेगे वो कितना सुन्दर दिख रहा है देखने में सर कितना अच्छा दिख रहा है अरे हाय प्रतीक कुमार नंदा जी अभी नहीं सब कुछ हो जाने के बाद ने मुझे भरोस आ है क्रुनाल कर लीजिए नहीं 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 मैं मजाग कर रहा हूँ यह कर लिया देखो न कितना मस्ट दिख रहा है देखने में सर अती सुन्दर यह सुन्दर नहीं अती सुन्दर है सरे आईए साब एक्विलिब्रियम ड्रॉ करते है साब एक्विलिब्रियम ड्रॉ करते है एक्विलिब्रियम ड्रॉ करना पड़ेगा एक सेकेंड आप रुकेंगे एक सेकेंड पेटा एक सेकेंड आई ये साब एक्विलीब्रिम डॉक कर लिए मैंने तो चीटिंग कर ली मैंने तो ये बना लिया मैंने तो डारेक्ली उतार लिया वही से आई ये वापस बना लिया लूँ ने वापस बना लिया लूँ अब ये अप्टिमाइजेशन करना है बेटा अप्टिमाइजेशन के लिए ये इंडिफरेंस कर वह है ये कंजूमर की बजट लाइन है दोनों को सूपर इंपोस करना पड़ेगा आई ये सूपर इंपोस करने की कोशिस करते हैं सूपर इंपोस करने की कोशिस करते हैं सूपर इंपोसेशन के लिए हम एक अलग कलर लेंगे गोल्डन कलर लेते हैं हम गोल्डन इसके निप रखते हैं छोटी हाँ जी सर प्रोड़क्शन अप्टिमाइजेशन कब होता है सर प्रोड़क्शन अप्टिमाइजेशन नहीं सर इक्विलिब्रियम में कब आता है सर इक्विलिब्रियम में यहां पर आता है when budget line cuts indifference cut tangentially तो भईया ये heading जरूर देते जाएगा आपन बना क्या रहे है budget line है ये equilibrium है equilibrium में आए है वेटा आपन तो यहाँ पर equilibrium हो जाएगा तो ये वाला वो point है जो सबसे जादा satisfaction दे रहा है let's say let's call this point Z तो Z is equilibrium for consumer okay now Z is equilibrium for consumer done sir Z पे consumer surplus maximum होगा Z पे consumer surplus maximum नहीं है Z is a point जहाँ पे उसको maximum satisfaction उसके budget में मिल रहा है consumer क्या वड़ी उसके consumer surplus maximum Z पे consumer surplus maximum कैसे होगा Z पे consumer surplus कैसे maximum consumer surplus के लिए तो indifference curve को लिए और consumer surplus तो भईये cardinal measure है consumer surplus आई नहीं सकता है यहाँ पे cardinal अत्रोज कैसे है IC3 में भी ले सकते है क्या IC3 में लेंगे तो यह आप लोगों को पता होना चाहिए कि यह IC3 भी ले सकते है लेकिन IC3 के उपर आपका budget line पे भी लाए कर रहा है लेकिन यह जो उपर वाला IC curve है तो point अगर इसको x मान लेते point x और point z दोनों के दोनों पूरा का पूरा budget खतम कर रहे है क्योंकि दोनों budget line पे है लेकिन क्योंकि point जो x है वो lower indifference curve पे है तो पैसा तो पूरा खा रहा है जितना z खा रहा है उत्ते ही x खा रहा है पर हो satisfaction कम दे रहा है done है बेटा यह यह clear है कि भाई यह point x क्यों नहीं हो सकता सर point x और point z दोनों के दोनों point मैं मानता हूँ यह दोनों के दोनों जो point है full spending represent करते है budget line पे लाए कर रहे है पर जो उपर वाला indifference curve है वो satisfaction भी ज़्यादा दे रहा है same amount पे जी श्रीनिवास very good आई यह next utility का graphical presentation यह भाईया अच्छे से बनाईएगा अरे handwriting handwriting कुछ अच्छी नहीं है तुम लोगों का बस प्यार है जो चारों तरफ तुम तारीफ करते रहते हो बाकी तो क्या है अपन छोटे मोटे आदमी है अभी यहां कुछ ने राइडन सॉप मार्केट की गलत जगा पे गलत टाइम पे गलत जगा पे है इसको बोलते हैं A P R Q B O तो भई यह मैं जो बोलते जा रहा हूँ सुनते जाओ देखते जाओ एरिया मैं सिखा चुका हूँ रिविजन लेक्चर में देख लेना एरिया अंडर A O Q R इस इक्वल्स टू एरिया अंडर A O Q R is equals to total utility अरिया अंडर P O Q R is equals to price paid अरिया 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 अंडर A P R is equals to consumer surplus प्रद्यूम्न वाग प्रद्यूम्न वाग I recognize you प्रद्यूम्न वाग मैं तुझे पैचानता हूँ वही यह जो एरिया दिख रहा है आपको पैंसिल से करते हैं यह जो एरिया दिख रहा है आपको यह है consumer surplus बनाईए मैं तो जब तक आप लिख रहे हैं तब तक बना रहा हूँ करना तो आपने अच्छे से इस एरिया इस consumer surplus consumer surplus price paid good morning good morning इस समय आप good morning कहते हैं सर छटे ग्राफ नहीं है आपने को पूरा जीजान लगा के complete करना है yes yes मैंने वही बोला यहाँ पर मैं इसलिए इतनी मेहनत करके आया हूँना कि आप लोग तो कैसा भी बना ले लेकिन ultimately जब यह चीज़ शेयर करेंगे तो बहुत अच्छा लगना चाहिए ठीक है बड़े बिटा आगे AOQR is marginal utility AOQR बिटा AOQR AOQR कैसे निकाल हो गता है AOQR कैसे निकालोगे AOQR तो तुमने A और P क्या हो गया AOQR marginal utility कैसे आ गया graphical presentation इसमें अपन तोलमोल नहीं कर सकते बिटा अब देखिए अतिस उंदर ग्राफ छे ग्राफ जब एक साथ नजर आ रहे है न अरे भाईया शर्मा जाएंगे लोग यह सारी चीज़े देखके क्या गजब बनी है चीज यह artistic यह work आगे बढ़ते हैं आगे बढ़ते हैं बेटा अब आव आता हैं demand के उपपर आईए demand के उपपर आते हैं एक एक करके आते हैं सबसे पहले demand के उपपर demand कर कैसा होता है आप सभी को पता है होता है कि भाई it is a downward sloping curve moving from left to right now sir this is your demand curve this is your demand curve इसे side by side confirm भी करते जाना पड़ता है कि अपने कुछ छोड़ तो नहीं दिया तो भाई है यहाँ पर आपको लेना है quantity और यहाँ पर लेना है price तो as the price decreases demand बढ़ता है price कम होता है demand बढ़ता है price बढ़ता है demand कम होता है चलो यह हो गया sir अपना हो गया part तो भाई है at higher price P1 quantity demanded is lower at lower price quantity demanded is higher आगे बढ़ते expansion and contraction की तरफ हो गया नहीं हुआ तो मेरे को रोक लेना अब सबसे पहले तो अपन recap करेंगे किस चीज का recap करेंगे sir expansion और contraction होता क्या है expansion और contraction होता क्या expansion and contraction takes place because of change in price of that commodity upward moment along the same demand curve is called as contraction and downward moment along the same demand curve is called as expansion तो भाई है upward moment is contraction downward moment is expansion चलो जी upward और downward moment बनाते है so let's say let's just assume that this was your original price at this and at this particular price this much was the quantity demanded तो तुमारा price and quantity demanded है अब सुनिएगा sir तो अगर यहां से उपर जाता है this is upward moment and sir this is downward moment so this downward moment this downward moment is called as expansion and this upward moment is called as contraction note it contraction and expansion both takes place on the same demand curve तो यह एक same demand curve के उपर होता है यहां तो यह मैं आपके लिए हिंट लिखता हूँ when it's done just tell me just tell me when it's done अरे अभी तो बहुत मजाने हो ले है हो गया आगे बढ़ते हैं बेटा बात करते हैं increase in demand की increase in demand की बात करते हैं increase or decrease in demand takes place because of change in any other factor other than price of that commodity increase or decrease में shift of curve होता है तो वापस से बनाते हैं आपन let's say this is your original demand curve this is your original quantity this is your original price ठीक है तब यह यह original demand curve यह original supply curve है अगर आपने यह lines नहीं भी बनाई तो भी चलेगा क्योंकि इस बार अपने को shift of curve दिखाना है अगर यह curve इस तरफ shift होता है बाहर की तरफ shift होता है तो हम इसको बोलेंगे expansion और अगर यह curve अंदर की तरफ जाता है तो इसको बोला जाएगा contraction expansion, sorry not expansion contraction I am so sorry I am so sorry increase or decrease I am so sorry इसको बोला जाएगा increase इसको बोला जाएगा decrease done चे यह हो गया, यह हो गया हाज, increase or decrease गलती से बाएगा done फिर यह मैंने एक graph यहाँ पर ऐसा अधूरा छोड़ा है कि अगर जरूद पड़ी तो मैं use करूँगा आप लोगों को बनाने की जरूद नहीं है अभी हम 9 graph हो गए हैं हमारे अगर यह सर दसवे पर जाते elasticity of demand तो जितने लोग पीछे हैं फटाफट elasticity पर आ जाईए तो आप लेट तक बैठने के लिए ready हैं अगर आप लेट तक बैठने के लिए ready तो मैं हर एक को थोड़ा थोड़ा और extra time दूगा चलिजी आप थोड़ा बैठ जाई अब कर लेते हैं आप बना लिजी अच्छी तरीके से बना लिजी लिखवाया ने बिटा हिंट तो लिखवाया है हाँ यहाँ पर लिखाया है आपको on same demand curve यहाँ पर shift of curve दिख रहा है चलो लिख लो यहाँ पर shift of curve ठीक है तो फिर इसको फैलाने की जिम्मेदारी तो तुमारी है ना अब इसको फैलाओ चारो तरफ ठीक है मैं hint भी लिख कर देता हूँ चलो खतम अब तो कहानी खतम करते हैं अपन ग्राफ में पूरा syllabus उड़ाते हैं आईए सर इलास्टिसिटी पर आईए आराम से आईए इलास्टिसिटी के उपर आईए फटा फट बनाईए इलास्टिसिटी पर आईए डब्बे बनाईए हाँ तीन तक हो जाएगा परफेक्टली इलास्टिक परफेक्टली इलास्टिक तो मैं ये वाली एक्सिस पे लेता हूँ quantity और ये वाली एक्सिस पे लेता हूँ price नहीं रायते जैसा नहीं पहला न आगे आये का न बेटा एक साथ सब थोड़ी खा सकते हैं आगे आये का न cross elasticity अभी तो elasticity में just enter किया है तो perfectly perfectly inelastic perfectly inelastic की बात करें perfectly inelastic का graph कैसर है ता आप ही बताए inelastic की बात करें perfectly inelastic ये आपका perfectly inelastic यानि कि no change no change in the quantity demanded because of price तो price कितना भी होने तो आपकी quantity demanded में कोई change नहीं है perfectly inelastic बुला है perfectly inelastic आपका अपको बैटना है बैट सकते हैं जब आपका हो जाए आप जा सकते हैं बाद में फास्ट पॉरवर्ड देख सकते हैं क्योंकि मैं बुलेगे चुट लास खतब होगा ऐसे तो होगा नहीं चलेगी वो अपने हिसाब से मैं ऐसे questions का आप जवाब नहीं दूँगा चाहिए आपको बुरा लगे चाहिए अच्छा लगे आपको अपना syllabus पता है या नहीं पता है अब आईए perfectly elastic को निकालते है perfectly elastic को वापस से आप लोगों को यहाँ पे लेना है quantity access और यहाँ पे price यहाँ पे लेना है quantity access यहाँ पे लेना है price को efficient यहाँ पे value कितनी आती है zero मतलब होता है एक काम करते हैं इसको अलग color से लिखते हैं hints को अलग color से लिखते हैं hint के लिए एक अलग color देते हैं कौन सा color दे hint को hint को जिक्तम distinguishable रहे है चले दो यहाँ पे coefficient यानि value zero आती है यानि कि no change in demand demand बोलो है quantity demanded बोलो चलेगा नहीं red already use करेंगे अपन red graph में use हो रहे हैं बार बार quality 480 पर देखिए बहुत अच्छे सा देखेगा सब perfectly elastic का मतलब क्या होता है यहाँ पे value आती है ध्यान से देखे गया को efficient यानि कि value आ जाती है infinite and मतलब होता है infinite change इसको बोल सकते है parallel to parallel to x oblique quantity axis और इसको बोला जा सकता है parallel to parallel to y oblique price axis लिखे आराम से आराम से लिखे तर ऐसा अद्भुत मौका अद्भुत रिश्य आपको वापस नहीं मिलने माना कभी वापस नहीं मिलेगा ऐसा इसकी मस्त से photo खीचके भी आपको दे दूँगा लेकिन वो इतनी जल्दी नहीं दे पाऊंगा आगे बढ़ते हैं बैटा next आते है unit elastic पे unit elastic प्रतीक यस unit elastic unit elastic का coefficient coefficient is equal to one अब देखिए ज़रा इसका explanation देखिए आप लोगों कुछ आए जिसका explanation पता हो ना हो बता दूँ मैं draw तो हो जाएगा explanation देखिए लेट्ट सेगा the हें लो इस स्थार कोणिति सिर्द सेर्च पांपस सेथी मैं प्राइस इतना करके देख लेता हूँ प्राइस कम कर दिया बेटा मैंने अब चेक करते हैं मेरा quantity demanded में कितना change आया बेटा मेरा quantity demanded में भी exactly उतना change आया अगर आप चेक करेंगे तो ध्यान देजिएगा बहुत गौर से ध्यान देजिएगा मैं कुछ highlight करने वाला हूँ उस चीज़ पर बहुत गौर दीजेगा सर यह जो change in price है और यह जो और यह change है यह वाला यह दोनों equal है सर जितना price में change हुआ हुद्धा ही quantity में change हुआ है तो formula क्या है percentage change in quantity divided by percentage change in price दोनों का यह change same है तो answer आ जाएगा one बेटा है आपको यह change measure करके पता करना पड़ता है elastic यह inelastic है अगर जादा change हो रहा है बया यह वाला अगर मानलो जादा change हो रहा है यह और यह compare करना है आपने और पता करना है कि कौन सा change जादा रहो उसके basis पर decide होता elastic यह inelastic कौन क्या है ठीक है next आइए बेटा यह हो गया होगा आपका यहाँ पर दोनों का change same है मैं लिख देता हूँ change in quantity demanded is equals to change in अगर percentage change लिख सकते है is equals to percentage change in price सर यह दोनों same है दोनों में change हो हुआ है percentage term में same से डाला था मैं सिर्वे ने फिरा यह cross elasticity between unrelated goods यह cross elasticity between unrelated goods बाद में करेंगे पहले अपना perfectly elastic, perfectly inelastic, unit elastic हुआ बागी के दो बचे वे elastic और inelastic कर लेते हैं यह वाला बाद में करेंगे यह वाला थोड़ी दिर बाद करेंगे याद रखना यह बागी है demand खत्म होने से पहले अपन यह करेंगे इससे पहले आप यह draw कर लीजे यह draw कर लीजे बिटा अपने को 80 graph करने फटाफट फटाफट करेंगे आप ज़्यादा time waste ना करिए ज़्यादा time नहीं waste नहीं screen वागेरा बराबर है और zoom करने की ज़रूरत तो नहीं है दिख रहा होगा आपको आगे यह बाद में करेंगे अभी आईए बेटा इसके उपपर आईए सिर्फ पूरा का पूरा ध्यान पूरा का पूरा focus इसके उपपर more elastic के उपपर ठीक है more elastic बोलो या elastic बोलो focus इस पर focus elastic पर ठीक है एक time पर एक या maximum दो ग्राफ देखेंगे अपन सर more elastic more elastic का ग्राफ कैसे बनेगा ज़रा ध्यान देना please ध्यान दीजेगा सर ग्राफ ऐसा बनेगा इसका अब अपन original price और original ध्यान दीजेगा मैं plot कर रहा हूँ original price और original quantity को तो ज़रा गौर फर्माईए this is the original price and this is the original quantity अब मैं price को change करूँगा price को मैं change करूँगा इतना तो quantity demanded में change कितना है सर तो quantity demanded में change आया इतना अरे भाई आराम से तुम देखके बता सकते हो कि change in price is less and change in quantity demanded is more तो भाई या price के comparison में अगर quantity demanded में ज़्यादा change आया तो भाई इसको बोलते elastic लिखिये क्या दर्शात है यह सर percentage change in quantity is more than percentage change in price इसको कई बार flatter curve भी बोलते है flatter याने लेटा हुआ flatter curve 25 marks तक क्यों question पूछे जा सकते ग्राफ पे directly या फिर indirectly मैं पहले ही बता दूँ ये लेकिन graph आप starting में करी नहीं सकते हैं जब तक आपको पूरे syllabus का view पता ही नहीं तो आप करी नहीं सकते ग्राफ पूरे syllabus का view जब तक नहीं आप नहीं कर सकते ग्राफ इसलिए मैंने बोला है ये graph पूरा syllabus होने के बाद यह अलग चीज़ है पूरे syllabus को ग्राफिकली देखना अरे आज के टाइम पे कोई भी टीचर आपको ग्राफ को बोलता है ठीक है ये ऐसा है ग्राफ है ये वैसा है ग्राफ है मैं तुम्हें graph के तुरू पूरे study करवा रहा हूँ ये बहुत challenging task होता है बड़े आगे बिटा हो गया आपका अब यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं ठीक है आप चेक कर सकते हैं कि price में changes कम हैं quantity demanded में changes जादा है तो जब change जादा रहेगा तो उसको बोलेंगा अपन more elastic ठीक है चले सर अगला देखते हैं inelastic या फिर less elastic जिसको बोला जाता है ये कैसा रहेगा सर ये रहेगा steeper कर steeper यानिंगी ऐसा let's say this is your original price this is your original price and this is your original quantity अपन price में change करके देखते हैं थोड़ा सा जादा change नहीं इतना change करके देखते हैं अब quantity demanded में कितना change आया है सर quantity demanded में तो change कम आया है सर quantity demanded में तो change कम आया है सर देखो ये रहापका original price P1 ये price P2 Q1 Q2 price में change जादा आया है quantity में change कम आया है इसको बोलेंगे बेटा coefficient less than 1 जाद दीजेगा percentage change in percentage change in demand is less than percentage change in price नेक्स्ट स्टीपर कर अब करने से होगा पेटा करने से होगा और ये चीज़ा है अपने पास already है इसका मत्कर भी है कि अगर तुम इसको आवाइड करोगे नहीं इनोर करोगे, तो भाईया ये है, ये तो करना है, थेंक्स चेतन, येस, चेतन आयो, चेतन ने किया है, हो गया सर, बड़े आगे, बड़े चलो भई, बड़े चलो, आईए भाईया, क्रॉस इलास्टिसेटी के केस में जाते हैं, कॉम्पलिमेंटरी गुड्स के केस में, अब मुझे बताएंगे, कॉम्पलिमेंटरी गुड्स कौन से होते हैं, सर, कॉम्पलिमेंटरी गुड्स का एक्जामपल ले लेते हैं, अपन कार और पेट्रोल का, तो पेट्रोल का प्राइस बढ़ता है, तो कार की डिमांड कम होती है, पेट्रोल का प्राइस कम होता है, तो का इनवर्स तो जब भी इनवर्स रिलेशन्शिप है डाउनवर्स लोपिंग करवाएगा तो भाया अभी मैंने किसके बीच में रिलेशन्शिप निकाला? प्राइस बड़ा, कार की दिमांड कम इनवर्स गेशन्शिप डाउनवर्स लोपिंग करवाएगा पैनिंग, यह क्रॉस इलास्टिसिटी कॉंप्लीमेंटरी गुट्स के केस में है और सर सब्स्टिट्ट्ट्ट्स के केस में कैसे होगा? अगेन आपको यहाँ पर यह चीज तो पता ही होगी, यहाँ पे आएगा क्वांटिटी, यहाँ पे आएगा प्राइस और यह आएगा इन्वर्स रिलेशन्शिप इन्वर्स रिलेशन्शिप दन है सर, आपको हो गया होगा फिर क्रॉस इलास्टिसिटी देख लीजे, आपने यह निकाली है देखे कितने सुंदर चीज़े निकाली है अगर इसको क्यूमिलेटिवली देखेंगे न तो कितना बहतरीन लग रहा है लुक्स ओ गुड जैस केशा फिर आईए सर, अपने को सब्स्टिट्यूट गुड्स के केस में भी क्रॉस इलास्टिसिटी निकाली है आईए, क्रॉस इलास्टिसिटी निकाली है, सब्स्टिट्यूट गुड्स के केस में, आप ही बताएंगे भी मुझे ये question है graph next graph बनाइए next graph आपका जो भी graph की sequence चल भी है next graph दीजिए cross elasticity substitute goods के बीच में ये substitute goods tea और coffee tea का price बड़ा coffee की demand बढ़ जाती है tea का price कम coffee की demand कम तो कैसा रिष्टा है सर ये रिष्टा जायज है direct है सर ये direct है याने upward sloping है ध्यान दीजिएगा मेरी बात पर ध्यान दीजिएगा ध्यान दीजिएगा मैं क्या बोल रहा हूँ quantity of x and price of y बेटा price of y यहाँ पर भी quantity of x price of y दो goods के बीच में अपन ला रहे है pencil and eraser mcdovall and यह mcdovall को बोल रहा है बेटा यह mcdovall को बोल रहा है देखिए अब यह mcdovall वाले बिगड़ेव बच्चे भी अपनी क्रास में pencil and eraser pencil and eraser को क्या बोल रहे है आप substitute goods बोल रहे हो तो बिल्कुल भी नहीं अगर आप इसको complimentary goods बोल रहे हो ठीक है लेकिन वो necessities में भी आता है आपको पढ़ना है तो करना ही पढ़ेगा वो necessities है ठीक है necessities है यह निकाल लिया बेटा आपने substitute goods के इसमें हाँ प्रशल हो तो सकता है done है यह अगर unrelated goods है तो मैंने आज ही बता है salt के कारण salt के कारण calculator की demand अरे सर कोई फरक नहीं पढ़ता तो मैंने उपड़ एक graph छोड़ा था महापे आपको cross elasticity आप तो next बनाईए next बनाईए बेटा cross elasticity between unrelated goods cross elasticity between unrelated goods यहाँ पर लिखते है अपन quantity of x यहाँ पर लिखते है price of y सर क्योंकि यह unrelated goods है y की price से y का price कितना भी हो जाने दो x की demand पर तो सर कोई फरक नहीं पढ़ने वाला क्यों सर क्योंकि यह unrelated goods है yes तो कैसा आएगा सर इसका graph ऐसा आएगा unrelated goods no relation no relation पीटा कोई रिष्टा नहीं यह रिष्टा कुछ नहीं कहलाता है example लिख जाते है demand of salt and price of calculator अब तुम यह मत बोल देना कि सर सॉल्ट है सॉल्ट अगर महंगा हो गया तो हम उसको खाएंगे नहीं सॉल्ट महंगा हो गया उसको खाएंगे नहीं iodine की कमी हो जाएगी iodine की कमी से दिमाग नहीं चलेगा दिमाग में चलेगा तो calculator की जरुवत नहीं पड़ेगी यह बोला ना यहीं से flying calculator मारूंगा वर्चुली लगेगा तुमको यह चीज़ बोलने की भी कोशिस मत करना बचपन में जब तुम बहुत ही जादा बहुत जादा छोटे होगे ना तब add आती थी iodine नमक ही उसमें बोला जाता था इस नमक में iodine है इससे goiter करके विमारी होती है गले पर होती है वह वह नहीं होती है तो iodine बुद्धी के विकास के लिए बहुत ज़ादा ज़रूर है थी वह सारी चीज़ है पर तुम यहां पर कोई relationship मद establish करने की कोशिस करना क्योंकि तुम किसी के साथ भी रिष्टे जोड़ने में सक्षम हो मैं दिखा देता हूँ पहले यह निकाल लो फिर मैं वह दिखा देता हूँ पहले यह निकाल लीचे मैं पानी पीता हूँ आप यह निकाल यह तुम रिष्टे किसी के साथ भी जोड़ लेते हूँ हाँ लेकिन अपन ज्यादा भी टाइम नहीं दे सकते हैं ना मैं समझ रहा हूँ दिनेश तेरी बात में पूरी तरीके सागरी कर रहा हूँ कमेंड में दे दूँगा प्रैक्टिस तो करो समझ में तो आएगा कॉंप्लिमेंटरी वाला दिखा देते हैं ठीके तो मैं तुमको यह बताना चारा था कि मेरी ड्रॉइंग अच्छी भी है हमेशा बुराई करते हो तुम लोग मेरी ड्रॉइंग की कि सर कैसे कैसे ढाबे वगरा बनाते हो सर क्या क्या बनाते हो तो लीजिए आप लोगों के लिए तैयार है एकडम गर्मा गरम तड़क्ता भड़क्ता किसके साथ भी रिलेशन ड्रॉइ करने की कोशिस करनी जैसे कि श्रेयस तू बराक ओबामा छोड़ दे टरंप की बेटी के साथ रिष्टा जोड़ने की कोशिस कर रहा कोई रिष्टा जुड़ेगा क्या नहीं पड़ेगा तो कितना भी यहां पे स्विरफोल्ड उसको फरक पड़ेगा क्या नहीं पड़ेगा उसी तरीके से साथ क्रॉस इलास्टिसिटी में अगर कॉंप्लिमेंटरी गुड़ है तो ऐसा डाउनवर्ड स्लोपिंग सब्स्टिट्यूट गुड़ है तो भाया अपवर्ड स्लोपिंग और भाया स्टेट लाइन कर रहेगा स्टेट लाइन कर यानि की वर्टिकल रहेगा कर जब अन्रिलेटेड गुड़ेड गुड़ेगा और फपने लिग तो लने के लिई बोला है यह इफ्टि जो मैं दे रहा हूँ और भारी इफेक्ट रिखा सकता हूं इसके अंदर तुमें और खतरना की अजिन क्रREWक्ट रहता है नंडंड़ Mumbai देखना है और खतरना की इफेक्ट यह साइथ और खतरना के फेक्ट दिखाता हूँ चलिए ड्रॉ करिए ये क्षब क्षघ हुड़स क्षब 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 म् झाल झाल अब बिलकुल भारी बोड आने वाला है अब एफेक्ट देखो तुम बस खतरनक ग्राफिक्स देखो तुम अब एफेक्ट देखो तुम ने क्या किस शक्रम लगा दे पांच मिंट जाएंगे इसमें झाल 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 चलिए सर अब मजा आने वाला सर को फसाद या नहीं अब एफेक्ट देखो अब बिलकुल ऐसे लगेगा कि लो साइंड बोड पर लिख रहा हूं चलिए नेक्स्ट पर आते हैं बटा आईए सप्लाइ कर पर आते हैं नहीं अभी हमें इंकम इलास्टिसिटी निकालनी है बटा इंकम इलास्टिसिटी नॉर्मल गूड्स या लग्जूरियस गूड्स के केस में नॉर्मल गूड्स या लग्जूरियस गूड्स के केस में क्या होता है बहुत सिंपल सी बात है प्राइस नहीं income की बात कर रहे हैं, आपने कोई income elasticity निकालनी है तो यहां लेंगे आप income I-N I-N C-O-M-E और यहां पर लेंगे आप quantity तो बैटा जैसे ही आपकी income बढ़ेगी normal और luxurious goods के case में आपके demand भी बढ़ेगी तो भाई है यह रहा है आपका वोकर जी अब यह glow sign effect दिख रहा है अब बिल्कुल एक्तम 3D effect लग रहा है आपको holographic holographic पता नहीं सही है word या नि तो सरी यह रहा, upward sloping तो यह पहले यह था तुम्हारा price और सॉरी income और quantity अभी income बढ़ गई quantity जो तुमने demand करी थी वो भी बढ़ गई तो यह तुम्हारा new income है i2, i1, q1, q2 क्या save है पीछे का background लटा है बेटा मैंने background लटा है आईए inferior goods के case में क्या होता है inferior goods के case में आपकी income बढ़ती है income बढ़ती है तो inferior goods की demand कम होती है inverse relationship पे यह रिष्टा क्या कहलाता है सर यह रिष्टा जायज नहीं है जायज नहीं यह लगता मुझे यह रिष्टा तो सर आपकी income बढ़ी quantity demanded कम हो जाती है सर यह ऐसा है यह ऐसा है आप इसको रखली बतावी सकते हैं let's say this is your two level of income and at each level of income lower income पे higher demand और higher income पे lower demand तो यह आगया इया बेटा आपका higher income पे lower demand दिखरी है और lower income पे higher demand दिखरी है inferior course हो गया हो गया आप perfection में मत जवाब perfection में जाने की कोशिस ना करो आप perfection में जाने की कोशिस ना करो बेटा perfection में जाने से आपका कुछ नहीं होने वाला है आपको मैं यह दे दूँगा booklet आगे बढ़ते हैं अब आप मुझे supply कर बताएंगे supply कर normal goods के case में क्या रहता है अगर मैं यह access पर quantity supply यह access पर quantity supply लेता हूँ और यहाँ पर मैं लेता हूँ price तो आप मुझे बताएंगे साब इस रिष्टे के बारे में जब अपना price बढ़ता है तो quantity supplied बढ़ता है यहने seller ज़ादा quantity supply करता है तो यह निष्टा जायस कहलाता है उने दीजे ग्राफ के रचेता अपन है ग्राफ मैरेथोन के रचेता अपन है पूरा syllabus सिर्फ अप ग्राफ के जरी आप पढ़ने वाले हर चीज को देखने के अलग अलग नजरिये रहते हैं आईए इस अलग अद्भुत नजरिये से अद्भुत अविश्वस्निया नजरिये से हम देखने की कोशिस करेंगे ज्यादा प्राइस पर ज्यादा क्वाटिटी अप्रिटी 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 ज़्यादा प्राइस पर ज़्यादा क्वांटइटी और कम प्राइस पर कम क्वांटइटी सप्लाइब और रही दिख्ञिया रहा है अपने को स्क्राइस कंव qualities इव गप्राइस कंवризिद कंव एधि ज्यादा major चलिए बेटा आईए नेक्स्ट पर आईए लेबर सप्लाइकर पर आईए अब आते हैं अपन लेबर सप्लाइकर पर बेटा मैंने आपको लेबर सप्लाइकर के बारे में क्या बात करी थी लेबर सप्लाइकर बिल्कुल आपकी एक बेस्ट फ्रेंड की तरह है साब हैं मान लीजे अभय साब हैं अभय साब की एक best friend है पिछले 5 साल से अभय उसको पसंद कर रहा है अभय को अब कोई भय नहीं है अभय अब निर्भय हो चुका है अब इसको कोई डर नी लगता आज वो इसको बोलने वाला है आज अपने प्यार का इजार ये पूरी तरीके से करने वाला है ठीक है तो ये इसकी friend के पास गया गया भय ये इसकी friend के पास friend के पास जाकर बोलता है कि मुझे तुम बहुत ज्यादा पसंद हो, मुझे तुम बहुत जादा पसंद हो, तो मैडम क्या बोलती है, अभए, I love you but as a friend, क्या बोला, सर उसने क्या बोला, सर जो नहीं बोलना था हो बोल दिया, I love you as a friend, सर ये labor supply curve का बहुत awesome feature है, सर ये backward bending labor supply curve है, यहाँ पे आप ले लीजिए wages, यहाँ पे labor supply ले लीजिए, तो इसको एक बार read कैसे करना है, ये भी देख लीजिए, ये भी देख लीजिए, जब बेटा आपका price कम रहता है, तब आप labor का supply भी कमी करते हैं, labor का supply भी कम करते हैं, बेटा जब price बढ़ता है, तब आप labor का supply तो जाए बढ़ा देते हैं, क्योंकि सर अब आपको जादा मेहनत के लिए जादा पैसे मिल रहे हैं, तो जैसे ही रेड बढ़ जाता है, कोई बंदा जादा काम करने के लिए रेडी हो जाता है, लेकिन साब एक लेवल आ जाता है, ध्यान दीजेगा, जब उसको वेजरेट ब जब आपका प्राइज वन था, तब आप इतनी क्वांटिटी सप्लाइ कर रहे थे लेबर की, प्राइज, सौरी, ग्राफ मॉडिल में है, सारे ग्राफ मॉडिल में है, सर देखिए, जब आपका प्राइज कम था, तब आप इतनी क्वांटिटी सप्लाइ करते थे, जब ज़्यादा wage rate मिलने लग गया तो आप ज़्यादा quantity supply करने लगे पर जब आपको बहुत ज़्यादा wage मिलने लग गया तो आपने quantity कम supply करना चालू कर दिये ये एक typical feature है कि भाई या पहले wage rate ज़्यादा मिल रहा है तो मैं ज़्यादा hours काम कर रहा हूं लेकिन जब मुझे wage rate बह लेबर supply करो graph number B backward bending labor supply करो तो यहाँ पर आपको याद रखने के लिए ऐसा एक दिल बना लो और दिल में से एक ऐसा काटा डाल दो ठीक है I love you but as a friend टूटे वे दिल की कहानी सर इसका shape भी देखो न आधे दिल जैसा बना है अरे आधे ही दिल है न क्यूँकि उसमें तो दिल दिया ही ने तुमको सर उसमें दिल दिया ही नहीं तुमको क्या करोगे तुम जान दो कुछ नहीं प्यार व्यार मोम आया है crush crush से काम चला हूँ मैंने आज तुमें सिखा है न intermediate stage चाहिए नहीं अपने को crush crush के बाद सिधा X crush और X इसी चीज़ के विच में done सर हो गया आये सर expansion and contraction सर सेम है expansion and contraction जैसे demand का था यहाँ पर supply का होगा वो कर downward था यह कर अपवर्ड है तो भजह बहुत सेम है आये एक supply कर बनाईए this is your original supply कर अब ध्यान दीजेगा upward moment वहाँ पर upward moment contraction था है upward moment expansion है तो यहाँ पर लिख लिजे upward moment is expansion और अगर मैं बात करो downward moment की contraction ठेक है takes place along same curve takes place along प्रोग दो लूग मैं बात कुछ गभ लिए कि यहाँ खवाँ मैंने अभी ओं ठोड़ी ऊहरा हूं कि तुम्हारे बार में बोल रहा हूं तुम्हारे वांदे N87 मेरी मेरी शादी की ओमर है मेरी तो शादी की ओमर है में तो इन चक्रों में पढ़ता भी नहीं आजज के एक क्रुछ एक्स से बच्छों का है Ultra Legend इसमें घुशते हैं नहीं Ultra Legend सीधा शाधी करते हैं चले है सर यह हो गया सर Awesome Graph बनाए है अपने Awesome Awesome सर Awesome मज़ा गया मज़ा अभी गए भपा सर अब Increase and Decrease क्या सर बचकानी चीज़े करवा रहे हो हमसे अहाँ सर Rightward Shift is Increase Leftward Shift is Decrease सो यहाँ पर लिखिए leftward shift decrease rightward shift increase यहाँ पर shift of the curve आता है voice नहीं है voice is clear voice is super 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 clear है सब congratulation guys we have completed almost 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 33% of the graph ठीक है हो गया यह यहाँ पर time waste नहीं करते है अब भी मज़ा आएगा भीड़ू भीड़ू अब मज़ा आने वाला है साब यहाँ पर फड़ा फड़ी यहाँ पर अभी अपने को time waste नहीं करना है perfectly inelastic के सर एंसर perfectly elastic आप लोगों को पता है perfectly elastic आप लोगों को पता है आप समय बर्बाद नहीं करेंगे perfectly elastic बनाईए perfectly elastic यह रहा क्या है सर यह perfectly elastic है coefficient कितना है सर इसका infinite percentage change in supply is equals to infinite percentage change in supply infinite है coefficient infinite है आई आप बनाते perfectly inelastic let's say this is perfectly यह रहा perfectly inelastic इसके कुछ features लिकली जे अपने गलत कलर किसे नहीं पाल लिया feature देखे सर coefficient is equals to zero percentage change in supply is equals to zero parallel parallel कौनसी एक्सिस से parallel है parallel to y-axis यह पे आप लिख सकते है parallel to x-axis बनाईए सर प्लीज जल्दी जल्दी करिए जल्दी जल्दी करिए दोस्तों विक्रम कश्मीरे बोल रहे हैं कि नोटिफिकेशन लेट आया 39 पहले तो तु नहीं 39 मिट्स पहले तो तु नहीं लाइक किया था पूरे डिमांड में ये तो graph को भी बचा देना चा देना सर ये module में नहीं है ना sub module में है sub module में है कैसी बाते कर रहे हैं मैं कहां से प्रकट कर रहा हूँ इस सारी चीज़े अब यह unit elastic निकालना है unit elastic unit elastic ऐसा upward sloping मैं थोड़ी प्रकट कर रहा हूँ अपनी मर्जी से कुछ आई ये लिखिए coefficient is equals to 1 percentage change in supply is equals to percentage change in price percentage change in supply is equals to percentage change in price कई बार इसको 45 degree line के हिसाब से भी बोला जाता है 45 degree line कई बार ऐसा भी कहा जाता है जरूर कृष्णा चीक है जरूर ये दिया है मैं पिछला एक मैं आगे बढ़ता हूँ तो पिछला एक छोड़के जाता हूँ ऐसा नहीं मैं नए पे जा रहा हूँ मैं पिछला एक छोड़के जरूर जाता हूँ जी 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 झाल झाल प्रश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्याश्य तो इसमें दिमाग लगाना, more elastic बनाना है अपने को, सर देखिए मैं more elastic बना लेता हूँ, more elastic, सर कैसे पता चलेगा more elastic है, उसके लिए अपने को अपने trick अपनानी पड़ेगी, सर एक काम करिए, ये लिजे, आपका original price और इस original price पे supply कितना है सर, ये original price कम लेता है, let's say this is your original price और इस original price पे supply कितना है, इस original price पे supply इतना है, तुमने price बढ़ाया, तो supply भी बढ़ेगा, तो अब चेक करना है, सर percentage change in supply कितना है, सर percentage supply and more, यहाँ पे लिखिए, percentage change in supply is greater than percentage change in price, क्या time element, क्या time element, कौन से context में बात करें गेटा, अप पूछे तुमने को बताइए, तो सरी कौन से context में time element क्या होता है, सर time element, एक दिन से दूसरे दिन में जाना भी time element होता है, सर भूत काल से भविशे काल में जाना भी time element होता है, क्या बोल रहे हैं आप? सर बूद से भविश्य में जाना भी टाइम एलिमेंट किसमें दिया एडम स्मित में दिया रहे किस रेलेवेंस में समझाओ तुम्हें सर भलती चीज में आप पूछ रहे हैं उचसे विनय पूरा रेलेवेंट आउट पूछना बेटा में तरको मना थोड़ी कर रहा हूं इसलों मैरत हो नहीं अप मैरत हो आप में कुछ भी चीज आकर थोड़ी पूच सकते हैं नइ यह बोखम नहीं है विनये, विनये स्पैम नहीं है विन्हे स्पैम नहीं है बहिए यह हो गया आपका क्योंकि वो रेलेवेंट चीज लेकर आया है मेरे को समझ में आ रहा है वो स्पैम नहीं होगा वो चलिए अब लेस इलास्टिक पता करना अपने को सर लेस इलास्टिक मतलब ऐसा इस इस वे जो अड़िजनल प्राइस और सरी आगे आपका नाया प्राइस अभी यहां आप देखेंगे percentage change in price is more, यहां पर आपको मिलेगा percentage change in supply is less than percentage change in price, ठीक है, दूसरा coefficient less than 1, coefficient is less than 1 7410134858 is my number, मैं आपको बता दूँगा time element का मतलब क्या होता है, time element flow concept से linked है विटा, time element flow concept से linked है, expressed over a period of time, वहां से आता है, time element को describe क्या था, Adam Smith में, अभी नहीं बता सकते हैं, चलिए, हुआ, विटा यह हुआ आपका, summarize भी करवा रहा हूँ मैं आपके लिए, summarize भी करवा दिया, sir, coefficient less than 1, यहां पर percentage change in supply बहुत छोटा है, percentage change in price ज्यादा है, formula क्या है, percentage change in supply divided by percentage change in price, smaller number divided by bigger number, answer less than 1, done है, मेरे को कौन बोल रहा था कि sir, time कम मिल रहा है, फटा फट करिए इसको, फटा फट, फट, पेटा, फट, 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 फ पुल रहा है, आईए, 27 हो गया, 28 पर आईए, आरे, यह वाला तो आता है न, तुम्हें, demand और supply का equilibrium आता है, साहब अभी आगे बहुत गजब की चीज़ आने वाली है, sir, क्या गजब की चीज़ आने वाली है, अरे, देखो, sir, यह रहा आपका demand, यह रहा आपका supply है, और यह demand और supply की equilibrium से, बैटा, यह demand और supply की equilibrium से क्या मिलता है, sir, यह demand और supply की equilibrium से आपको मिलता है, equilibrium price and equilibrium quantity, sir, यह रहा आपका price जो market में चलेगा, और यह वाली रहे गए आपकी quantity, तो यह भाईया बहुत important graph है, sir, बहुत ज़्यादा important है, बहुत ज़्यादा important है, तुम इतना draw तो को रह और फिर मैं तुम्हें बताता हूँ क्यों बहुत ज़्यादा important है क्यों बहुत ज़्यादा important है बताते हैं बेच दीजे बेटा मैं आपको बता दूँगा हो गया ये हो गया होगा अब देखिए साथ अब हमें क्या करना है अब real एक दम जिगरा वाला काम करना है अब हमें demand और supply को कम ज़्यादा करके देखना नया price और नया quantity का गया ये एक गजब की चीज़ होने वाली है original demand और original supply करके equilibrium से हमें original price और original quantity मिलते हैं यहां तक clear है original demand कर और original supply करके लसे अपने को क्या मिलता है सर हमको मिलता है quantity और price का equilibrium आप देखिए साब मजा आईए सर अब आपको बनाने हैं ऐसे बहुत सारे graphs देखिए सर कितने graph हैं total 12 cases बनाने हैं आपको अब आपको 12 cases बनाने है कि भाई यह demand change होगी supply constant supply change demand constant यह वो फालाना ढिमका सारी चीज़े करनी है तो आप एक time पे 3 cases लें गया ठीक है we are going to take 3 cases at a time let's see 3 cases आपकी screen पे clear दिखना मुश्किल है आप एक time पे 2 cases उठाएंगे ठीक है screen में 2 cases दिखने देंगे बना बेटा फटा फटा फट यह बना और यह जो लिखा हुआ यह लिखो अभी अपने को इसके अंदर और काम करना है तुम्हें ऐसे ग्राफ बनाओ यह ग्राफ बनाओ तुम ठीक है original demand, original supply दोनों का equilibrium और case क्या है demand constant supply increase demand constant supply decrease यह case बनाने है प्लीज विवे, sorry भी नए अभी नहीं मैं आपको बोल रहा हूँना बाद में एक query marathon खराब करेगी बेटा बच्चों जैसी हरकत ना करिए बनाओ बेटा ऐसे कितने ग्राफ बनाने है आपको एक काम करीए मैं आपको टोटल पाँच मिनिट देता हूँ पाँच नहीं आप ऐसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा बारा केसिस बनाईए ऐसे बारा केसिस बनाईए उपपर की हेडिंग के लिए दो लाइन छोड़ देजिए बारा केसिस बनाईए जल्दी से बारा केसिस बनाईए बेटा बारा केसिस फटा-फट बारा केसिस बनाओ टीक है डिमांड सप्लाय फड़ा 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 केसिस यह एके करके जब डिस्कस करेंगे तब लिखते हैं मैं आपको कुल विला कि 4-5 मिट दे रहा हूँ नहीं नहीं समय लगेगा फिर आप लोग मेंको बोलते हैं कि सर और फड़ाफड बनाईये चलिजी अगर आप बोले डिस्कस करते चलिये तो देखने है सर डिमांड कॉंस्टन्ट है सप्लाई इंक्रीज हो रहा है आपको पता है सप्लाई इंक्रीज होना मतलब क्या होता है यह आपका सप्लाई कर वे यह वाला तो सर यह इंक्रीज हो रहा है याने कि इधर जाएगा तो सर अब नया equilibrium कि इदर आ रहा है जरा देखेगा सर अब नया equilibrium इदर बन रहा है सर इस नय equilibrium पे चेक करिएगा बेटा नय equilibrium पे price इतना आ रहा है and quantity इतना आ रहा है तो नया equilibrium आया बेटा अगर demand constant है और supply increase हो जा रहा है तो price गिरता है quantity बढ़ रहा है सामने सामने दिख रहा है आपको सामने सामने की बात है बेटा सामने दिख रहा है आपको मेरी आखों में नींद का chance ही नहीं है बेटा impossible है मेरी आखों में नींद दिखे तुम्हें तुम्हें नींद आ रही होगी मैं आपको कोई चांस ही नहीं कि मैं सोऊंगा कल मैं वैसे भी सुब़ चार पाच बज़े सोता हूँ तो सर अभी इसका result क्या आया result देखिए result क्या है सर quantity increase हो जाएगी और price decrease हो जाएगा यह result आगया सर सर result आए result आए result आए सर रिजल्ट आगया अपने को बस यही गेम खेलते रहना है चलिए सर अगला गेम खेलते है अगला गेम खेलते है सर demand constant है supply decrease हो रहा है लाओ आपका supply यह रहा सर supply decrease हो गया सर नय equilibrium कहाँ पर form हो है यहाँ पर चलिए यहाँ पर check करते है सर यहाँ पर check करते है सर क्या हो गया price बढ़ गया quantity गिर गया तो result चेक कर लो सर result price increase quantity decrease मैं सोता ही नहीं, चार से पहले सोता ही नहीं मैं तो time pass करता हूँ फिर मैं reply करते हैं बटता हूँ students को मैं चार से पहले नीन आती है नहीं चार से नव बजे तक सोता हूँ मैं सुगर नव बजे उठ जाता हूँ मैं क्योंकि सब्वान वजय मार्केट रहता है तो उठ नहीं पढ़ता है मुझे किसी भी हालत में चार से पहले नींद आती नहीं है मुझको आती नहीं और तुम्हारी जाती नहीं बात सही है कि नहीं सर मुझको नीद आती नहीं और तुम्हारी नीद जाती नहीं सर देखो result आ गए result आ गए result आ गए सर अभी नया result अगर किसी का कुछ पीछे पाचे छूट जाए तो कोई tension लेने की बात नहीं है, set आप लोगों को पूरी copy मिल जागी, आप ध्यान दीजे, अब ध्यान दीजे, पीछे छूट जाए तो कोई बात नहीं, बेटा, अब demand इंक्रीज हो रहा है, और supply इंक्रीज हो रहा है, demand को पहले increase करो, बेटा, demand को इंक्रीज करो, मैं demand को इं increase in demand, increase in demand 10% है, supply 20%, यारी supply ज़्यादा increase हो रहा है, देखो supply ज़्यादा increase हो रहा है, तो ऐसे समय नया equilibrium ढूंड के निकालने की कोशिस करो, तो नया equilibrium यहाँ पे आएगा, ये, ये, sir, results लिकलो, result क्या होगा, sir, price गिर गया, and quantity increase हो गई, हाँ, जी, मैं जानता हूँ, मैं stock market में बहुत ज़्यादा advice देता हूँ, आप लोग जब account open किसी दिन कर लेंगे, तो मुझसे ज़रूर contact करिएगा, मैं आप लोगों को broker से भी मिलवा दूँगा, सारी चीज़े कर दूँगा, बेटा, results आ गए, तो results में क्या करना है, yes, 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 2.96K, आगे बेटा, चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, ये आपका अगर रह भी गया, तो मैं आपको graph दे दूँगा, हर एक की photo निकाल के दे दूँगा, आप दिमांग लगाते जाए, sir, demand 10% increase हो रहा है, demand को बढ़ाए, sir, demand, demand कर कौन सा ये, ये 10% increase हो रहा है, sir, 10% increase हुआ, supply भी increase हुआ, पर वो 5% increase हुआ, वो बहुत कम increase हुआ, sir, नया equilibrium डूंड के निकालो, sir, ये quantity भी बढ़ गया, price भी बढ़ गया, तो आपको जादा सोचने की ज़रूती, results compare करो, results, quantity increase, price increase, hello, आचल, ये बिल्कुल stock market जैसे charts लग रहे है, stock market के जैसे chart लग रहे है, पूरा पीछे background ब्लैक करके रखा है, मास्त एक तम, पढ़ने में भी एक तम मजा रहा है, बढ़े आगे बेटा, demand 10 प्रतिशत गिरा, supply 20 प्रतिशत गिरा, आप दोनों को गिराना है, बेटा आप दोनों को गिराना है, चली गिराते हैं दोदों को, sir, सबसे पहले demand को गिरा देते हैं, let's say this is demand, ये 10 प्रतिशत ग गिरा लेकिन, sir, supply जादा गिर गया, 20 प्रतिशत गिर गिर गया, नए equilibrium चेक कर लो कि दर आना है, equilibrium आप आना है, sir, जाओ, maggie veggie बना के लाओ, खाते हैं, must, खाते खाते पढ़ना है, result, पहले ये complete कर लेना, फिर must, maggie veggie खाओ तुम, ममी को बोलो, ममी पढ़ाई कर रहे है, maggie बना के दो, इस समय maggie का मज़ा ही अलग है, maggie, गरम, दूद और चाय, या फिर चाय, मज़ा ही आजाए, अरे वाग, sir, क्या हुआ, price increase हो गया, और sir, quantity, quantity decrease हो गई, ममी का आको मारेगी, पढ़ाई कर रहा है, बच्चा, ममी का आको मारेगी, क्यों ड़ाटेगी, बच्चा पढ़ाई कर रहा है, मैं तो भई पढ़ाई कर था, तो मेरी ममी तो रात रोज़वर खाना बना के दे नरको, sir, result आगए, result आगए, result आगए, sir, आगे, आगे, sir, halfway पे, आधे रस्ते पे पहुचने वाले हैं अपन, अब दढ़ने की बात नहीं, इसके आगे के गर आप तूफान फटा फट जाएंगे, sir, इसके बात क्या हो रहा है, आपका demand 10% गिर रहा, supply भी गिर रहा, पर 5% गिर रह है, sir, यहाँ पे quantity भी कम हो गई, and price भी कम हो गया, sir, दोनों चीज़े कम हो गई, तो result आगए, price, decrease, price तो decrease हो गया, sir, और quantity भी decrease हो गया, अरे मतलब ठीक है, उनको नहीं उठा रहे, तो तुम जाके तो बना सकते हो न, RC बच्चों, निकम्मो, जाके बना लो न, don't be निकम्मा, don't be निकम्मो, चलिए, हो गया, sir, result आगया, result आगया, result आगया, 33 हो गया, 34 हो गया, 35 पे आईए, sir, demand और supply, अब यहाँ पे देखो, विप्रित situation हो रही है, demand 10% increase हो रहा है, यह demand है, demand कर 10%, demand 10% increase हुआ, और supply 10% गिर गया, sir, supply 10% गिर गया, sir, अब देखना, एक अदभुद घटना घटी है, sir, क्या है, एक घटना घटी अनोखी, सर, वो अदभुद घटना यह घटी है, मैं थोड़ा सा तिकडम कर रहा है, यह आपे, थोड़ा सा, क्या तिकडम कर रहे हो, sir, तुम देखो, मैंने जान बूझ कि इसको ओवरलैप किया है, यह quantity में कोई change नहीं आएगा, price में change आजाएगा, mobile है, mobile तो कहीं भी ले जा सकते है, sir, यह देख लो यहाँ पर, यहाँ पर result आए, result आगे, result आए, quantity, no change, constant, थोड़ा और अच्छे से draw करते हैं, तो constant दीख जा था, और, sir, price, price, sir, increase हो गया, price increase होने का reason भी था, sir, demand बढ़ने लेकिन supply बढ़ने है, supply तो कम हो गया, so, result आए, sir, अब, अगली situation, अगली situation, demand 10% बढ़ रहा है, demand 10% बढ़ रहा है, sir, यह demand है, 10% बढ़ा, supply 20% गिर गया, sir, supply भेहन कर गिर गया, आए, चेक कर यह क्या आएंगे, result, quantity भी गिर जाएगी, इस बार, results आए, sir, result आए, आपका, quantity decrease, and price increase, एक टाइम पर एक चीज क्या करना, भाई, अनकी जैन सच में बोल रहा है, सभी बोल रहे है, एक टाइम पर एक चीज करो ना, पहले यह complete करो लो, तुम्हें marathon में सब भी पढ़ाना है, regular में marathon चाहिए, तुमको regular में fast track चाहिए, और fast track के अदर regular भी चाहिए, और regular के अंदर questions भी चाहिए, questions के अंदर marathon भी चाहिए, marathon के अंदर graph भी चाहिए, थोड़ा सा आराम से ना, एक टाइम पर एक चीज करो ना, मैंने क्या बोला, पूरा syllabus होने के बाद आपके लिए recommendatory है, अगर आपने मेरा mcq marathon देखा होगा, बेटा मेरा mcq marathon भी आ, एक बार देखिए ना आप चाहिए, सर आया, next वाला देखते है, सर अब फटाफट करें, अब थोड़ा फटाफट करते है, demand 10% increase होगया, सर demand, demand 10% increase हुआ है, and supply से 5% decrease हुआ है, तो सर नया equilibrium ना, अब फटाफट draw करेंगा, फटाफट equilibrium टॉक करेंगे, कि भाई या price तो बढ़ गया, और quantity भी बढ़ गया, आपने इसका मतलब module अब तक देखी ही नहीं है, सर क्या नया equilibrium पर, price increase, and quantity increase, done, सर यह हुआ, आगे बढ़े, मैं आपको दे दूँगा, इसकी photos दे दूँगा, can't wait so much on same same concern, सर demand 10% गिरा, supply 20% बढ़ गया, देख लो बेटा क्या results आए, result आया है, ये, कॉमा ये, क्या result है, price गिर गया, rice, increase, quantity, मैंने बोला ना, पैजन, draw मत कर, draw फटाफट कर, या फिर मत कर, मैं पूरी की पूरी PDF, तो share करूँगा, इना, क्योंकि अभी अपन, 38 graph में जाना, 83 पे, यही सबसे critical part है, इसके बाद तो, धर्दर धर्दर जर्दर जाने आए, इसके बाद तकलीप ही नहीं है, इसमें तुम्हें क्या है, चार चीज़ा बनानी पड़ती है, पर ठीक है, चलो कोई बात नहीं, 10-15 मेंट एक्स्ट्रा लग जाएंगे, मैं पानी पी लेता हूँ, आप बनाई ये graph, मैं अगला भी बना लेता हूँ, फिर आप बनाते जाएगा, फिर मैं पानी पीता हूँ, डिमांड 10 प्रतिशत गिर रहा है, डिमांड गिर गया सिट, और सप्लाई 10 प्रतिशत बढ़ गया है, सप्लाई 10 प्रतिशत ही बढ़ा है, तो देख बेटा, अग्जेक्ट कहाँ पर एक्विलिब्र मागा, कौन से पॉइंट पर टच कर लिया है, इन्होंने एक्जेक्ट आया सर, अपना एक्जेक्ट आंसर आ रहा है, तो अपन बहुत सही खेल रहे हैं सर इसके अंदर, सर नया वाले केस में देखी, कि आप क्या होने वाला है, क्वांटिटी उतना का उतना ही रहेगा, प्राइस डिक्रीज हो जाएगा, एंड क्वांटिटी कॉंस्टन्ट रहेगा, तो यह पानी पी लेता हूँ, अजयर इसके जाएगा, आальный कि लेता हूँ, यह झाल हूँ, कि लग्सNoble कि लिवड़िगे यह झाल हूँ यहूँ, इस पे या कि वाइट बोर यूज ही ने हो सकता इस पर वाइट बोर नहीं यूज होगा वाइट बोर में दिखता ही नहीं है वह आप इतने color color इतने उभर के आते ही नहीं है समझ में आए गई नहीं तुमको possible नहीं है marathon और कौन सा लेना है marathon अल्रेड़ी आ चुका है तुम लोगों को होश नहीं है graph marathon आ गया, concept marathon आ गया MCQ marathon आ गया, 3 marathon आ गया कौन सा marathon बाकी है आए सर, demand 10% गिर गया फटा फट यार, सर, demand 10% गिर गया और supply सिर 5% बढ़ा है सर, supply इस बर सिर्फ जादा नहीं बढ़ा है, सर, 5% बढ़ा है सर, नया equilibrium आ पाकर चेक करेंगे, तो ये और ये, result चेक कर लीजे result चेक करें, सर, result result क्या है सर, price decrease और quantity decrease वाइड बोड का option ही जा चुका है, क्योंकि ये, वाइड लाइन्स मिट जाएगी वाइड बोड करूँगा तो वाइड लाइन्स चली जाएगी मैं यहाँ पर ब्लाक कलर नहीं उस कर सकता अगर मैं इसको वाइड करने के पूश्चिस करने हो, वाइड लेंग सारी मिट जाएगी उपर की दन, विएर हाफ पे डन, 33 परसेंट हो गया तब फिफ्टी परसेंट हो गया अपना हो गया क्या दोस्तों, दोस्तों यह हो गया, दोस्तों हो गया क्या और सर हो गया ठीके मैंने उपर बोला था कि दो ग्राफ मैंने छुडवाए थे आप continuity करेए इसके बाद दो ग्राफ बनाई मैंने यहाँ पर दो ग्राफ बनवाए थे कौन कौन से सर ऐसा original demand, original supply का यह वाला एक pending था कि यहाँ पर supply constant है कुछ अलग नहीं है सिर्फ supply constant है अब इस question में क्या बोला गया है supply constant है, demand increase हो रहा है तो यह कुछ नहीं है, demand को increase कर दो नए equilibrium यहाँ पर आएगा नए वाले equilibrium पर आप चेक करेंगे दोनों चीज़े बढ़ रही है फिर बात में इनोंने बोला supply constant है supply constant है demand को decrease कर दीजे नए वाले equilibrium यहाँ पर आएगा आप चेक कर सकते है results चेक कर लिजे results price and quantity decreases और यहाँ पर क्या हो जाएगा price increase quantity increase results प्रूपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपपप क्या हुआ पल लभी इतना चौक क्यों रही हो चौक गए पर क्यों सर वी आर ओल्मोस्ट फिफ्टी फ़ाइ परसेंट डन ठीके पचास पचपन प्रतिशत हो गया है इसके आगे का सी लेवस बहुत इसी आपको बस ध्यान देना है मेरे उपपर इसके आगे के ग्राफ इतने खतरनाक नहीं है यह रेपीटेटिव ग्राफ है चली बढ़े आगे सर हो गया आपना देखिए अपने कितने अध्भुत अविश्वस्नी या सुन्दर-सुन्दर ग्राफ बणाए सर यह आजित्य शर्मा ऐसे ग्राफ बनाएक ऐसे बहुत कम देखने को मिलता है इतने अच्छे अच्छे ग्राफ बनाना मतलब नामुमकिन है मेरे लिए तो न तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट ग्राफ है ठीक है फटाफट हो जाएगा अपना मैं भूग भी मेरे सामने उपन कर लेता हूँ ताकि कर की जो स्मूथनेस है उसके अंदर कोई हैंपर ना हो कुछ हैंपर ना हो कि अब बोलेंगे सब कर की स्मूथनेस के उपर हां ठीक है शुरू करते हैं कि सब पीवन पी क्यूवन पीटू क्यूटू ऐसा कुछ लिख दीजिए तो ताकि पीडिये देखके उसको समझ में आ जाएगा पेटा तुम्हें समझ में तो आ जाना चाहिए कैसे समझ भी नहीं पीटू क्यूटू ही होगा सीधी सी बात है आज ही सब कर वाओंगा मैं तो फुल फॉर्म में हूँ आईए सर प्रोडक्शन के उपर आते हैं सबसे पहले अपन बनाएंगे टोटल प्रोड़क्टर टोटल प्रोड़क्टर फर्स्ट इंक्रीजिस अट इंक्रीजिंग इंक्रीजिंग रेट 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 इंक् अब ऑवरेज, आब आबरैज कर बनाएंगें दोस्तों अपन एवरेज कर थोड़ा सा दोटीन ज़िसा सकता है मेरे को सरी एवरेज कर रहे है अभी तो थोड़ा सा गलत बनाए हल्का सा सर यह है एवरेज प्रोड़क कर मेरे चैनल पर अनलिस्टेट पड़ा है अब मोस्ट इंपोर्टेंट कर रहा है सर कौन सा कर जो मेरे स्टूडेंट है वो जानते है इस कर को मैं एक अजीब नाम देता हूँ कोई मुझे बता है का कौन सा कर आने वाला है कोई बता सकता है मेरे तोन ओलिटी डल चुका है बेटा तुम लोग देखते नहीं हो बेटा एक कौन सा कर आने वाले एक उतावला कर आने वाला है उस उतावला कर को अभी मैं ड्रॉ करूंगा कोई एक अलग कलर से लेट से ये वाले कलर से तो बेटा देखना ये मार्जिनल प्रोड़क का कर उतावला कर आएगा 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 और आएगा सर बन गया एक ही बार में परफेक्ट बन गया सर बन गया उतावला कर बन गया सर लगबग लगबग हिलते डुलते बन गया सर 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 मदा आ गया लेकिन नहीं संतुष्टी नहीं है सर मजा नहीं आया सर जी अब बन जाएगा अब बना सर अब जाके अब तो गलत ही बन गया बन गया सर बेटा I am a chartered accountant I have seen hundreds of sleepless nights यह तो तुम्हारा काम कर रहा हूँ यह तो भाया रटा हुआ यह सारी चीज़े क्लाइन का काम हमने दो दो दिन बिना सोय किया है तुम को क्या बोलूगा चार यह रा मार्जिनल प्रोड़क्ट कर अब ज़रा ध्यान दीजेगा दोस्तों सर जहान पे ध्यान से सुनिएगा मेरी बात मैं सो गया तो गया मैं repeat नहीं करने वाला मैं पहली बोल रहा है repeat नहीं करूँगा सर ध्यान दीजेगा जहान पे AP और MP का million होता है MP करave AP को उपर से कट करता है वो AP को उसके maximum में करता है इसको बोलते हैं stage 1 स्टेज 1 था यहां दर सर जहां पे ये टोटल प्रोड़क्ट मैक्सिमम रहता है वहां पे मार्जिनल प्रोड़क्ट 0 रहता है सर इसको बोलते है स्टेज 2 का अंत और स्टेज 3 का प्रारंब तो सर ये आ गया ये आ गया ये आ गया आपका स्टेज 3 स्टेज 3 की पैचान टोटल प्रोड़क्ट मैक्स है और मार्जिनल प्रोड़क्ट इस इक्वल्स टू जीरो है सिमिलर सर स्टेज 1 के अंदर क्या है स्टेज 1 कब खतम होता है वेन इसको स्टेज 1 बोल देते हैं और यह है सर स्टेज 2 अब ज़रा ध्यान दीजे एक विचित्र पॉइंट आने वाला है ध्यान से सुनिएगा मेरी बात सर जहां पे आपका MP मैक्सिमम रहता है जहां पे आपका MP मैक्सिमम रहता है वो लाइन को आप उपर ले जाए उसको एक्स्टेंड करिए और उसको plot कर दीजे total product curve पे इसको बोला जाता है point of inflection point of inflection क्या बताता है it is that point on TP curve where MP is maximum it is that point on TP curve where MP is maximum सर इससे क्या पता चलता है point of inflection तक गाड़ी की speed बहुत तेज रहती increases at increasing rate point of inflation के बाद increases at decreasing rate होता है यह चीज याद रुकिए का stage 1, stage 2, stage 3 हम कहाँ पर operate करते हैं stage 2 के अंदर operate करते हैं stage 2 का एक और नाम लिख लीजे stage 2 stage of diminishing return stage 3 को बोला जाता है stage of negative return और stage 1 को बोला जाता है stage of increasing return diminishing return आज बहुत कम लाइक है अपने तो 15-20 मिट में हो जाते हैं 100 तो अपने लिए 15-20 मिट की बात है ठीक है समय भी अजीब है मेरी रोहन सर से बात हुरी थी रोहन सर भी पूछ रहते हैं इस टाइम पर बच्चे आएंगे क्या मैंने बूला देखते हैं अपना तो परपस क्या है अपना परपस है कि भाया रिकॉर्ड करना है ठीक है हो सकता है किस स्टुडेंट की पढ़ाई जल्दी हो जाए तो उसके लिए यूटिलिटी तैयार करके रखने सब नहीं सोय है गेमर मैं तो नहीं सोय है सारी चीजों में वाउचर चेकिंग बेस होता है हर चीज में वेटा यह हो गया तुम्हारा शॉर्टरन प्रडक्शन करफ सर खतरनाक कर वह इसको बस तस्वीर को अपने सीने से लगा लो ठीक है बहुत इंपोर्टेंट है सर सर यह निकल गया आप से अगर नहीं निकलाना तो इसकी से फोटो निकाल लो स्क्रीन शॉट ले लो क्योंकि यह निकालना एक्यूरेसी से बहुत मुश्किल गाम है नहीं नहीं राप को नहीं होगा काउंट सुबर 10 बजे होगा मुझ सब पूछ रहे थे जस्ट सर स्टेज 2 को डिमिनिशिंग रिटन पते है क्यों बोला जाता है स्टेज 2 को डिमिनिशिंग इसलिए बोला जाता है या पर 3 में से 2 चीज़े गिर रही है सर MP भी गिरता है, AP भी गिरता है after my lick नहीं रहे like, lick मतलब चाटना होता है lick नहीं, like चलिए, आगे बढ़ते हैं short run हो गया long run में आईए, long run में increasing return to scale, constant return to scale और decreasing return to scale होता है इसके graph कच रहा है, इसके graph literally कच रहा है मैं जितना बोलता हूँ उतना देखो पहले लिख लो, 3 graph बना लो फटा-फट, back to back 3 हो एक साथ देखता है पंसर कच रहा है increasing return to scales लिखना इसके आगे decreasing return to scales लिखना constant return to scales लिखना pool नहीं होता है, बेटा, P.O.L.L. होता है ऐसी गलतिया करोगे न, तुम आज कटते है सर प्लीज, आज pool ले लिजे pool मतलब snooker pool मतलब swimming pool increasing return का graph देख लिख लिजे, हाँ मैं वैसे भी दसकार एक से timing change करने वालो sir increasing return का graph decreasing return to का graph क्या होता है, सब सिखा दिया जाएगा इसको demand और supply जैसा मत बोलना हर गिरने वाली चीज demand नहीं होती हर उठने वाली चीज supply नहीं होती timing change को लेकर बात करने कुछ बच्चे है जो अपना साड़े आड़ बचे timing रहता है ना उसको लेकर बात करने प्लीज इधर उदर की बाते मत करो मैं chat ज्यान मी देने वाला आप अपना काम करिए ligation input बढ़ाने से अगर output बढ़ता है तो increasing return to scale input बढ़ाने से output उस proportion में नहीं बढ़ता है decreasing return to scale यहाँ पर output की जगा बेटा एक word लिख लो एक word मैं बाद में समझाओंगा आपको word लिखो marginal यह word जरूर लिखना मैं आपको जब regular lecture हो गयोंगे तो आपको पता होगा जरूर पता होगा लेकिन अगर regular lecture नहीं हुआ है या फिर revision नहीं हुआ है तो आपको शायद नहीं बता होगा तो मैं आपको बात बता होगा marginal marginal word लिखतीजे बस उतना ही चाहिए yes a plus b is equals to one नहीं a plus b equals to one constant a plus b less than one decreasing a plus b more than one याने change की बात कर लें yes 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 तीनों बना लिजए फटा फट sir we are more than 60% done thank you done छे आगे बढ़ते है आए sir iso quant curve बनाते है याद आपने थोड़ी देर फ़ले indifference curve बनाते है indifference curve क्या था sir indifference curve equal satisfaction बता था iso quant curve भी indifference curve जैसा है sir ये एक ऐसा curve है जो combination बताता है two inputs का ये क्या बताता है बटा combination बताता है two inputs का जिससे same output आये आपका तो iso quant iso मतलब equal quant मतलब quantity equal quantity आता है तो चाया point a ले चाया point b ले चाया point c ले point a, point b, point c तीनों आपको same output दे रहे वाले है तो sir यहाँ पर क्या है यहाँ पर input 1 है let's say labor और यहाँ पर क्या है input 2 input 2 किसको ले रहे था पन capital को तो भाई ये वाले को point को देखेंगे capital जादा है अब आपने जैसे ही capital कम किया labor बढ़ा दिया तो बिल्कुल indifference curve जैसा है तो यहाँ पर भी मैंने axis को touch थोड़ी किया है axis को touch कर दिया है मतलब combination में से एक commodity आया है वापन नहीं करते हैं वो combination अपन combination of 2E बोलते हैं हमेशा अब यहाँ पर जारा देखेगा बिटा यहाँ पर देखेगा यह क्या represent करता है a, b, c represent a, b, c यह तीनों क्या represent करते हैं a, b, c represent करते हैं equal production सर जैसे indifference कर मैं higher indifference कर more satisfaction देता था उसी तरीके से सर यहाँ पर भी higher iso quant curve give extra production more production and सर lower iso quant curve give lower production या आपका indifference map भी बन गया साथ हो सा तो producer क्या चाहेगा भाया जादा से जादा quantity produce करें क्योंकि जादा सादा quantity produce करेगा तो जादा सादा profit होने वाला इसको बराबर है कि नहीं सर तो सर यह indif iso quant curve भी हो गया iso quant map भी हो गया iso quant curve भी हो गया iso quant map भी हो गया सर यह दोनों चीज़े हो गई तो point A, point B, point C क्या बोलता है combination of various input वहाँ पे combination of क्या था सर महाँ पे combination of commodity equal satisfaction देती थी यहाँ पे combination of input है सर combination of labor, combination of capital जो equal production दे रही है higher ISO quant curve, higher production lower ISO quant curve, lower production जैसे महाँ पे budget line होती थी यहाँ पे ISO cost line होती है तो सर ISO cost line बना लेते हैं जैसे एक ISO cost line बना लेते हैं ISO cost line तो जिस तरीके से महाँ पे ISO महाँ पे क्या था budget line थी यहाँ पे ISO cost बोला जाते हैं इसको budget line भी बोला जाता है तो ऐसे घवराने की बात न थी ISO cost line अब इसके बात करेंगे बेटापन इसका optimization मिस्टर गेमर अब उसका याद करके क्या करें वो पता नहीं पर याद करना है मुझे यह पता है BCK का chapter 3 और मेरे खाल से गेमर मैं आपको मेरे lectures में नहीं देख रहा हूँ जो मेरे lectures में रहते हैं न शाम के time पे they are really, really, really enjoying that particular chapter उनको गजब याद दिला रहे, इतने मजे से हम याद कर रहे, इतना मजे से पढ़ रहे है मेरा BCK का chapter 3 fun है बाकी लोग comments दे सकते हैं अपने अगर उनको अच्छा लगा हो तो मैं मतलब मुझे ऐसा लगता है कि तुम्हें अच्छा लगा होगा सरी ISO cost line अई ISO cost line क्या बताता है सर any point lying on ISO cost curve represent full spending by producer उसके पैसे कतब हो जाते हैं सर सक प्रतिशत आप देखिए वो गजब की चीज़ है तो मैटा अगर अभी आप draw नहीं कर रहें तो चलेगा मैं आपको PDF इसकी share कर दूँगा ठीक है सूपर से भी उपर आए सर optimization करते हैं जैसे वहाँ optimization किया था सर यहाँ पर भी same optimization करना है यह चीज़ याद रखिया फटाफट इसका optimization मार देते हैं सर production optimization कर देते हैं आईए सर production optimization वहाँ पर हम equilibrium word यूज करते थे यहाँ पर optimization word यूज कर रहा हूँ बाकी तो चीज़े कोई फरक नहीं है सर एक यह कर दूसरा कर यह है सर तीसरा कर यह है और चौथा कर यह है तो अब आपको बताने की जरुद नहीं है let's say this is IC1 this is IC2 this is IC3 this is IC4 तो optimization कब होता है when IC IC निया ISO-Quantate when ISO-Quant curve and ISO-Cost line cuts each other tangentially sir IC curve is not possible to quantify the level of satisfaction acquired by customer the level of production acquired by the producer is easily quantified sir इसका मतलब बता दीचे IC curve is not possible to quantify the level of satisfaction acquired by the consumer the level of production acquired by the producer is easily quantified याने कि यह बात कर रहे है कि कितना तुझे satisfaction मिला ध्यान से सुन sir IC कर क्या बताता है satisfaction और ISO-Quant curve कर क्या बताता है किती quantity निकली तो तुझे कितना satisfaction मिला यह बताना लिखित तौर पे मुश्किल है लेकिन कितनी quantity produce हो गई वह तो physical output है वह तो एक छटके में पता चल जाता है यह उसका मतलब है चल बांबे नी बांबे चल तुझे राजकुमार से मिलाता हूँ निलकंड के दर्शन करवाता हूँ गोल्ड स्टार रेस्टोरेंट में खाना खिलाता हूँ खिलाता हूँ चल बांबे बांबे याने बावन बावन याने 1952 sir भारत पेट्रोलियम हो गया sir optimization done आये sir अब cost कर प्याते हैं जाई आप पानी पी क्या रही है मैं भी पानी पी लेता हूँ अब ये हमारे कितने chapter होगा है हमारे 5 chapter होगा 6 और 7 बागी है 2 chapter बागी है 5 खतम होगा आया है चुष गल है यदर के ज़साओ, आप हना चुट inf otherwise on प्योग hak मैं बागी है किता हूँ, स्रुट को बागी है ज़सा właściड से की ले थाट बागी है कangen होगाोग, बागी है है का जङाद समया है बाग प्सने राख रागी है त्त ररेख कर उब करливें पिटा आज ये ग्राफ करने के बाद ना पता है क्या होने वाला है ये सारे ग्राफ पतम होने के बाद क्या होने वाला है कभी तुम्हें इश्क वाला लव हुआ है नहीं सर इश्क वाला लव नहीं हो है पर सुकून वाली नीद जरूर आएगी आज आज सैटिस्टेक्शन वाली नीद आएगी सर इश्क वाला लव तो नहीं हो है पर सुकून वाली नीद जरूर आएगी आज वहत मज़ा है सर अब हलका सा इपाट वाकी है अभी तो धपा धप भागने का है अपने को धपा धप बोला तुम लोग गलत नहीं सुनने का अब आई मेरे बीजों भी सोना रहता है मेरे सुबह क्लास रहती है मेरे सुबह अनखेडमी की क्लास रहती है 9 वजे वो तो मैंने कल कैंसल करी तुम लोगों के लिए इश्क वाला लाव आज सुकून और सैटिस्फेक्शन वाली नींद इश्क वाला लाव आईए सर total fixed cost, मुझे एक बात बताईए fixed cost, total fixed cost constant रहती है, तो total fixed cost का graph के से आएगा सर, total fixed cost चाहिए आप एक unit produce करो चाहिए, दो produce करो चाहिए, दस produce करो चाहिए, पचास produce करो सर, total का graph तो भाया constant ही रहेगा तो यहाँ पर अगर मैं quantity ले लो तो quantity कितनी भी change करो तुमारा cost इतना ही आना है सर, दोनों नहीं दोनों ही नहीं इश्टवाला लव भी ने, सुकुन वाली नींद भी नहीं आज आ जाएगी लीजे सर, मैंने आपको बता दिया अब total variable cost, बेटा variable cost में ध्यान से सुनना total variable cost, variable cost रहे raw material की cost, labor की cost तो जितना जादा produce करोगे उतनी जादा cost लगेगी तो बेटा अगर मैं यहाँ पर cost ले लूँ और यहाँ पर quantity ले लूँ तो ध्यान से सुनेगा, 2 minute draw मत करना please draw मत करना, भी आप 0 unit produce करोगे तो 0 raw material लगेगा अब 0 unit produce करोगे तो भी मैं variable cost, total variable cost average variable cost ने total variable cost एक तो यह graph होता है एक दूसरा भी बताता हूँ आपको ज़्यादा use होता है, मैं वो वाला बताता हूँ ज़्यादा use होता है, मैं वो बताऊँगा एक तो यह है दूसरा वाला देखना, इसी के उपर super impulse कर देता हूँ यानि इसी के उपर बना देता हूँ तो दोनों होते हैं सर देखिए जब अपन ज़ादा produce करने की कोशिस करते हैं ध्यान से सुनिएगा सर जब अपन ज़ादा produce करते हैं तो ज़ादा buy करते हैं जादा buy करते है तो क्या मिलता है बेटर discount मिलता है यानि economies मिलती है लेकिन एक level के बाद economies डिस economies में हो जाती है तो वो graph कुछ इस तरीके से रहता है जादा buy करते है तो cost तो बढ़ती है लेकिन बाद में cost कम होती है लेकिन बाद में cost बढ़ना चालू हो जाती economies get converted into dis economies तो कई बा सर पहले आपको bulk discount bulk purchase करें पर discount मिलता है लेकिन बाद में आपकी cost बढ़ना चालो हो जाती disconomies के कारण यह होगा total variable cost अगर मैं इन दोनों का addition करूँ बेटा आप मैं इन दोनों का addition करूँ total fixed cost plus total variable cost तो मिझे मिलेगा total cost आईए जी total cost देखते हैं कैसा रहेगा सर टोटल cost जो रहेगा ना सर टोटल cost देखो ऐसा रहेगा या तो ऐसा रह सकता है या तो सर ऐसा भी रह सकता है दोनों में difference क्या है सर अगर मानलो तुमारा variable cost straight line है तो blue वाले को follow करो और अगर तुमारा variable cost curve आ रहा है economies और dis economies के करण तो green वाले को follow करो सर टोटल cost 0 से क्यों नहीं start हो रहा है क्योंकि भाईया अगर तू 0 production भी कर रहा है तो तेको at least fixed cost तो लगी रहा है तो अगर total production 0 भी कर रहा है तो तेको variable cost 0 लग रहा है पर total production 0 करने पर fixed cost तो लगी रहा है ठीक है total कुछ भी production 0 भी करेगा तो भी तेको fixed cost तो लग नहीं वाला है इसका मतलब चाहे तो 0 unit produce कर तेरी total cost कम से कम fixed cost जितनी तो रहेगी रहेगी सर ये done सर इन तीनों को एक साथ मैंने बना दिया mix of three above mix of three सर mix of three बना दिया मैंने यापर इसको अब लिखने की जरुवत नहीं इसको cross मार दो उडाता नहीं हूँ मैं क्योंकि मेरे sequencing change हो जाएगी मैं इसको cut कर रहा हूँ यापर कुछ है ही नहीं अपना सर एमसी कर इस इडेंटिकल तू सप्लाइ कर marginal MC MC कर रहा है येस सर येस सर गेमर येस अब average variable cost सर अब average variable cost average fixed cost मुझे एक बात बता ना तुमारे पास एक room है तुमने room ले रखा है classroom उसका rent टार है 10,000 एक ही student है तो rent per student कितना हो गया सर rent per student कितना हो गया 10,000 दो student आगे तो rent per student कितना हो गया 10,000 divided by to 5,000 रेंट per student अगर 3 student आगे तो 3,333 4 student आगे तो rent per student कितना हो गया सर और कम होता जाएगा इसका मतलब क्या है जैसे output बढ़ेगा average fixed cost तो आपकी गिरती जाएगी तो पहले average fixed cost पे आते हैं तो average fixed cost हमेशा गिरेगी always falls with increase in output next can not be 0 सर यह 0 नहीं हो सकता cannot touch axis अगर यह 0 नहीं हो सकता तो axis को भी touch नहीं करेगा क्यों सर 0 नहीं हो सकता क्योंकि सर कुछ भी कर लो numerator में fixed cost लेंगे total denominator में quantity लेंगे कभी 0 होई नहीं सकता अब सर average variable cost पे आई यह average variable cost important है सर average variable cost का graph कैसर है आप देख लीजे सर average variable cost का graph भी use shape रहता है लगबख कुछ ऐसा use shape रहता है ठीक है यह initially क्यों गिरता है सर economies of scale बाद में क्यों बढ़ना चलो हो जाता है I hope it is clear यहाँ पे लिख लिजे initially average variable cost decreases due to economies of scale and then increases due to dis economies shutdown point कुछ नहीं है रहे shutdown point तो बहुत अलग है वो तो next chapter में पढ़ना है अपने को वो यहाँ पे कैसे आ गया यह सर देखो अब बहुत simple है अब अपने क्या निकाला हमने क्या निकाला total fixed cost total variable cost total cost ठीक है फिर उसके बाद क्या निकाला वेटा अपने उसके बाद अपने average fixed cost निकाला total fixed cost divided by quantity continuously गरता है average variable cost कैसा रहता है सर यह U shape कर रहता है अब marginal cost कर देखते हैं average total cost कर सर इन दोनों का submission average fixed cost average fixed cost plus average variable cost is equals to average total cost इसका ग्राफ बहुत simple है इसका ग्राफ यह स्वेश चांद जैसा रहता है इसका ग्राफ चांद रहता है अभी नहीं आया है वो point अभी क्यों पूछ रहे है आगे आएगा ना shutdown point time के ना शिखाऊंगा अरे यह खतम होने के बाद अठरा ग्राफ उसी के है अठरा ग्राफ सर हाँ अठरा ग्राफ है उनके याने 6-6-6 के 3 set है खटा-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट-खट होते है वो सारे के सारे एक पर देख लिए average variable cost कभी भी यू शेप कर नहीं रहता है अपने पास टेबल है रेगलर लेक्चर में आपको चेक करने की जरूत नहीं तो यह चांज जैसा मिलता है अपने को आवरेज टोटल कोस्ट और यह नाइकी जैसा साइन यह उतावला यह गिरता भी पहले है देखो पहली गिर रहा है और बाद में बढ़ता भी पहले सर अब इसका मिक्स बता दो इन सारी चीजों को एक साथ एक ग्राफ में उतार दो ओके ना आपकी बात मान जाता हूँ तो सबसे पहले यह निकालते हैं अपन आवरेज फिक्स कोस्ट फिर सर अपन निकालते हैं लेट से यह रहा आपका आवरेज वेरिय बाकी है सर नाइकी वाला दोनों को मिड़ पॉइंट से कट करता है इसके भी मिड़ पॉइंट पे इसके भी मिड़ पॉइंट पे यह है मार्जिनल कोस्ट यह ग्राफ बहुत बार एक्जाम में पूचा जाता है बहुत जादा मार्स के लिए पूचा जाता है बार बार तो उसको तो cut करता ही करता है, इसके भी midpoint पर cut करता है तो यह उतावला graph है, यह गिरता भी पहले, बढ़ता भी पहले देखो इसने गिर के यहां से बढ़ना चालू भी कर दिया, अभी तो यह गिर ही रहे है तो यह most important graph है, most important graph सबसे ज़ादा इस chapter का done, बेटर done है तो मैं को बताईए, फिर आगे तो कच्छरा है, अब कुछ नहीं है खास रर कच्छरा नहीं है, आगे कच्छरा है, अब कुछ खास नहीं है target 30 minutes done आदे बच्छे नींद के जोके में, फिर बटाएगा semi variable cost, semi variable cost मतलब ऐसी cost रहती है, जो कुछ level तक constant रहती है, फिर suddenly बढ़ती है इसकी जगह इन्होंने काफी बार step ladder word भी use किया है, step ladder cost example लेता हूँ, मेरे पास 40 लोगों की capacity के classroom में 10 रुपे रेंट देता हूँ तो 0 से लेकर 40 student तक आए 10 रुपे रेंट जाएगा, 40 से 41 भी हो गए तो suddenly cost बढ़ जाती है फिर वो 41 से लेकर 80 तक cost constant रहती है, लेकिन जैसे 81 student रहती है, cost एक दम shoot up हो जाती है तो कई ना कई 0 से लेकर 40 student तक cost constant रहती है, फिर suddenly बढ़ जाती है, एक भी student बढ़ाती है फिर सर अगले 40 तक constant रहती है, फिर suddenly बढ़ जाती है, तो ये इस तरीके से step ladder जैसा behavior दिखाती है इस लेकर इस cost को बोला जाता है, step ladder call अब तो आ रहा है ना, चल जैसे mp कर k production कभी भी maximum, maximum देखते हैं अपन और ये कभी minimum देखते है अरे सर, अब ये वाला curve, कितने लोगों को इसका मैंने दिया हूँ नाम याद है, कितने लोगों को नाम याद है, मैंने इस curve को क्या नाम दिया long run, average cost curve को मैंने क्या नाम दिया, कितने लोगों को याद है, अरे सर, कितने लोग जानते हैं मैंने क्या नाम दिया इसको, बताइए critical graphs खतम हो गया critical graph खतम है, कुछ नहीं बचा, अरे नहीं यार, मेरा दिया हूँ नाम, मेरा दिया हूँ नाम नहीं जानते हैं जोला कर, कुणली कर नहीं रहे, no money, no honey नहीं रहे, पंडित जी वाला कर बोलता हूँ, मेरे लोग जानते हैं, इसको पंडित पर जिसमें जोला कर बोला वो भी जानते हैं, ये पंडित जी वाला कर। पंडिट जी वाला कर, यह हरा रहा होगा वेंग मरम मरमेंकिंग पंडिट जी वाला कर, सरे कष़ कैसे बनता है, इनफांब आइसे से क्लिय टॅ केे हलब से, यह सब शोटर बनारीज के पल लिताई कर, धाइस सब को संद कर कउरे, जब एक कर्व envelope करता है tangentially cut करके जाता है तो हम उसको बोलते हैं planning curve पंडिक जी वाला कर्व बोलते हैं हम इसको सरे तो ये इसको क्या-क्या नाम दिया envelope curve envelope curve ठीक है दूसरा नाम है planning curve तीसरा नाम है long run average cost curve सब तीन नाम आ गए अब ये क्या करता है infinite SSE को एक curve tangentially cut करके ले जाता है smoothly tangentially तो ये जो orange curve है न ये कोई अपने आप में करते है infinite SSE curve को एक smooth freehand curve बनता ही जाता है tangentially cut करते है एक चीज़ का ध्यान रखना जब ये गिरता है जब आपका ध्यान से सुनिएगा मेरी बाद जब ये आपका LSE curve गिरता है तो SSE के falling portion को tangentially cut करता है सर जब आपका LSE बढ़ता है वो इसके rising portion को touch करता है सिर्व एक ही जगा आती है जब वो इसके midpoint पे touch करता है ठीक है तो ये वाले midpoint पे cut करता है ये याद रखेगा आपको जब वो गिरता है सर ये cost गिर रही है बेटा अच्छी बात है न cost गिर रही है ये क्यों होता है fall क्यों होता है falling portion पूछा जाता है falling portion is due to economies and rising portion ये देको cost पहले यहाँ से गिर रही थी अब suddenly बढ़ना चालो हो गया due to this economies आज चलो उसके लेक्चर देखना पड़ेगा 45 minutes का तो लेक्चर है उसके लिए पंडिजी के पीछे का लोजे ये सब अंदर जो बैठे ली है ये कन्याओं की कुंडलियां है और ये पंडिजी का जोला है हो गया पिटा सरे 59 पे भी कुछ नहीं है चलिए खतम हो रहे ग्राफ अपन सर अपन 60 पे आ गए आखरी के 3 ग्राफ तो कुछ काम की नहीं है सिब 20 ग्राफ भी नहीं रह गए अपने उसमें से 18 तो वही है बहुत सिंपल है हाँ फोटो भी है कुणडली भी है सारी है सर कुणडली का भाग्या है आईए सर अब सर रेवेन्यु कर में आते हैं आप कुछ नहीं रह गया अब देखो क्या रह गया है ध्यान देना मेरी बात पर बेटा अपने को तीनो जगा पे रेवेन्यु कर निकालना है उसके बाद optimization मारना है, हर market के अंदर बस, खतम, खतम खतम सर, खतम कितना करके आए एक बार देख रहा है आपको ज़रा खुद पे नास कर लो किसी दिन देखो साब एक-एक बनाया है, एक-एक समझा है डीटेल में किया है चलिए सर, आईए, आईए सर, ध्यान से सुनेगा ये जो तीन बक्से है ये जादू का पिटा रहा है सर ये आपका अगला चैप्टर छू मंतर कर देगा, यानि इतना आसान कर देगा, बस आपको ये तीन बक्स को फिल करना है ध्यान दीजेगा, ध्यान दीजेगा मेरे दोस्तों प्लीज ध्यान दीजेगा, अभी कोई चूँँचा चीप-चीप कुछ नहीं अब अपन बात कर रहे है बेटा, परफेक्ट कॉंपिडिशन के अंदर रेवेन्यू करकी जिसने सब्जेक्ट डीटेल में अच्छे से पढ़ा है उसको पता है, प्राइस इज इक्वल्स टू अवरेज रेवेन्यू होता है प्राइस को ही हम अवरेज रेवेन्यू बोलते हैं कैसे सर, सर अवरेज रेवेन्यू का फॉर्मिला क्या होता है सबसे पहले तो average revenue average revenue का formula होता है total revenue divided by quantity average revenue का formula बराबर एक नहीं average revenue का formula है total revenue divided by quantity total revenue कैसे नहीं कलता है sir price into quantity upon quantity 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 का तो कहना है average revenue is equal to price average revenue is equal to price अब मेरी बात ध्यान से सुनिएगा बेटा कोई कुछ नहीं बोलेगा बिल्कुल ध्यान से प्राइस का मतलब average revenue होता है ये तो clear है सर अब अपन बात करते हैं बेटा perfect competition की perfect competition एक ऐसी situation रहती है जहाँ पर unlimited buyers और unlimited sellers हैं तो भाई या unlimited buyers है unlimited sellers है तो अपन चाहकर भी ज़्यादा price में बेच नहीं सकते हैं तो अगर मैंने price बढ़ाने की कोशिस करी मैं price को बढ़ाने की कोशिस कर रहा हूँ तो भाई यह कोई customer में पास नहीं आता दूसरे के पास चला जाता है और अगर मैंने price कम करने की कोशिस करी तो sir मेरा margin lose हो जाता है तो क्या मैं कह सकता हूँ perfect competition मैं price change करी नहीं सकता अगर मैं price change करी नहीं सकता है यानि price is constant तो sir यह रहा आपका price का कर sir this is your price is equals to average revenue is nothing but the demand curve and also the marginal revenue sir marginal revenue additional revenue from additional commodity sir आपने एक commodity पेची 5 रुपे में दूसरी commodity भी और 5 रुपे लेकर ही दोगे आप price कम नहीं कर सकते हैं यहाँ पे आपको price constant रखना पड़ेगा आप perfect competition में हो तो यह वाले कदभूत case में price is equals to MR is equals to AR is equals to demand हो जाता है yes Mr. Gamer demand is equals to price is equals to AR is equals to MR हो जाता है sir यह clear हुआ क्या मुझे बताओ यह clear हुआ क्या sir इनको price taker बोला जाता है price taker sir यह price लेते कहां से यह बता दो मैं एक बार short में बता रहो कहां से price लेते हैं यह तुम्हारा market demand यह तुम्हारा market supply यह तुम्हारा market demand यह market supply इनके equilibrium से price आता है तो यह आपको syllabus में नहीं है बतलब है लेकिन काम की जरूत नहीं है वो इलास्ती city की बात है बेटा वो छोड़ वो monopoly में तु कहां से कहां पर आ जाता है कुछ परशानी है क्या मिरे को एक बात बता तु कहीं से भी कहीं पर आ जाता है एक बार अच्छी चीज़ें बोलता रहता है फिर suddenly Mr. Gamer तु क्या कर देता है जाओ फिर बेटा मैंने कब रोका है आपको बेटा सोने वाले को कोई रोक नहीं सकता रात का समय है नीद आना लाजमी है तो भई यह यह बन गया अच्छा मुझे बता हो Monopoly क्या Monopoly में मैं Price Reduce कर सकता हूँ? Yes Sir मैं Monopoly में Price Reduce कर सकता हूँ क्यूँ? क्योंकि भईया Monopoly है मैं Price ज़्यादा Charge करूँगा, ज़्यादा Customer को लूटूँगा मैं ज़ादा customer को attract करने के लिए price कई बार कम भी कर सकता हूँ क्यों? मैं price कम कर सकता हूँ sir price बड़ा भी सकता हूँ, कम भी कर सकता हूँ कोई नहीं है मेरा competitor तो भाईया ऐसे case में आपके पास price rigidity नहीं रहती आप price कम कर सकते हैं, ज़ादा कर सकते हैं आपका ऐसा straight line curve नहीं आने वाला आपका curve देखे किस तरीके से आने वाला है ध्यान दीजेगा यह है बैटा, आपका price is equals to average revenue is equals to demand कर सर, marginal revenue नहीं इस समय marginal revenue कर ऐसा आएगा कई बार इसको zero से भी cut करवाया है इन्होंने कई बार इसको zero से भी cut करवाया है अपनी book में जो treatment दिया मैं वही treatment आपको दूँगा वही treatment मैं आपको बताऊंगा सर हमारी book में zero से उठाया है तो हम भी zero से लेंगे क्योंकि इसके उपर debate हुआ है, मेरा already debate हुआ है मतलब अपनी पूरी class में ही debate किया है मैंने कि किसर zero से कैसे हो सकता है पर अभी मैंने समझाया है आपको class में इसलिए मैं zero से ले रहा हूँ और अभी मैं आपको रहा है सर इसके प्राइब तो आपको रहा है यह बापको रहा है है यह लिए बाइब dollar इस इस मार्जिनल रेविन्यू कर सर एमर कर एर तू इक्वल पार्ट्स हाँ इक्वल पार्ट्स में कर सकता है नहीं भी कर सकता है यह बोला गया theoretically लेकिन वो डिपेंड करता है आपके अधिशनल प्राइस कितना चार्ज किया उस पर आपकी बुक के अंदर एक लाइन है mcq में सिखाता हूँ कि उसको दो इक्वल पार्ट में कट करता है तो अगर आप दो इक्वल पार्ट की हिसाब से कट करने की बात करेंगे आपकी book में line दे रखिये लेकिन बेटा मैंने मेरी classmate discussion में clearly बता है कि उसको दो part में cut करेगा या नहीं करेगा totally dependent है कि वो price कितना charge कर रहा है actually वहाँ पर institute ने बोलना चाहिए है two parts पर उन्होंने बोला two equal parts तो मैं आपको graph modify करके दे रहा हूँ सर यहाँ पर दोनों में difference क्या है यह price is equal to MR is equal to AR is equal to demand सर यहाँ पर क्या है price is equal to AR is equal to demand यह margin revenue ऐसा है और सर monopolistic में क्या फरक है मुझे एक बात बताओ monopolistic monopolistic competition में many sellers रहते हैं लेकिन वो differentiated products sell करते हैं यानि कि perfect competition जैसा नहीं है कि सर बिलकुल price कम जादा नहीं कर सकते हैं पर monopoly जैसा भी नहीं है सर यानि कि अपन कईicana के monopoly के demand curve और perfect competition के demand करके बीचो बीच लाएक करेंगे इसका कर रहता है flatter इसका suspects इसका कर रहता है steeper इसका दिशनि इसका कर रहेगा flatter that's it इसके अलावा और कोई difference नहीं है सर इसके अलावा और कोई difference नहीं है सर ये flatter और steeper के पीछे का logic क्या है flatter और steeper के पीछे logic ये है कि भाई या monopolist अपने हिसाब से price को कितना भी change कर सकता है ठीक है अपने हिसाब से price को कितना भी change कम जादा कर सकता है वहाँ पे ना उसकी जो जनता है वो price sensitive नहीं उनको फरक नहीं पड़ता है क्योंकि सर उनके पास option ही नहीं है यहाँ पर भाईया काफी more elastic रहता है यह देखो यह less elastic है सर यह less elastic है यह less elastic दिख रहा है ना हाँ सर यह less elastic है और सर यह more elastic है यह more elastic क्यों है सर यहाँ पर option है यहाँ पर option नहीं है इसलिए less elastic यह more elastic वो लॉजिक नहीं है उसके पीछे बेटा वो लॉजिक नहीं है तुम मुझे लॉजिक मत बताओ मुझे पता है क्या लॉजिक है उसके पीछे आदा आदा पौन-पौन गंटा डिसकर्शन किया है कि वो 0 से नहीं start हो सकता, इससे numerically आपको नहीं है, कि ऐसे आप conclude कर रहे हैं, ठीक है, हाँ जी, तो भईया बस यहाँ पर difference का steeper और flatter का difference है, यह है steeper और यह है flatter, क्यों भईया, elasticity के करण, तो मैं क्या करूँ, श्री निवास मैं क्या करूँ उस पर, यह steeper है, हर चीज जो 0 से start हो गए, उसके पीछे यह logic नहीं है, कि वह यहाँ पर 0 आ रहा है, आप बात कर रहे हैं, मैं को एक बात बताईए, कि हम कैसे marginal को यहाँ पर 0 पर define कर पाएंगे, मुझे एक बात बताईए, कि suddenly यह वाले price के उपर आपकी 0 quantity भी करेए, ऐसी भी बात नहीं है, बहुत सारे उसके उपर points आते हैं, बहुत सारे points आते हैं, तो कर यहाँ पर आएगा, अगर वो additional बहुत difference चार्ज कर रहा है, तो यहाँ पर आएगा, कैसे कह सकते है, midpoint को touch cut कर सकता है, तो institute की दी गई language मुझको बेटा अच्छे से पता है, मुझको बहुत detail में पता है institute की दी गई हर एक language, लेकिन इसके पीछे के logic जो है जितना apparently easy दिखते होता, apparently easy नहीं है, मैं आपको बता दूँ, हमने पहला ही graph start किया था टोटल utility और marginal utility का, वो भी 0 से start नहीं होता है, उसके पीछे भी logic है, यानि वो 0 से 1 पे जब jump मारते है न, तब बहुत जादा तकलिफ जाती है, इसके पीछे यह logic है, तो यहाँ पर अगर मान लो, 0 से 1 के अंदर आप जब भी jump माने की कोशिस करेंगे, तब आपको समझ में आएगा, कि वह यह marginal utility यहाँ से लेकर, यह commodity पर जाना पॉसिबल नहीं, अगर आप इसका, एक schedule चेक करेंगे, तब आपको पता चलेगा, कि वह यह यह वाला जो graph है price, यह 0 से start हो सकता है, लेकिन यह अगर 0 से start कर तो एक absurd feature दिखाता है, तो इसलिए हम दो इसे extend कर लें, तो आप पूरी class देखे बेटा, पता नहीं, चले जी, तो भाईया यहाँ यहाँ पर हमको क्या देखना था, भाईया, price का part देखना था, तो price is equal to, mr is equal to, add is equal to demand, सर यहाँ पर बस marginal revenue अलग हो जाता है, अब marginal को कैसे य गिरता है, यह flatter है, यह steeper है, क्योंकि इसकी elasticity कम है, elasticity कम क्यों है, क्योंकि sir, logo के पास option ही झखक्मार के खड़ी देगे, sir यहाँ पर देखो, यह flatter है, क्योंकि यहाँ पर sir, logo के पास option है, चलिए sir, अब अपनाते हो optimization पर, last part रह गया, बस 15 मिनिट का part रह गया, बिटा अब optimization पर, optimization में क्या करना है, सबसे पहले आपको कितना production करना, ये check करना पड़ेगा, production चेक करने के लिए आपको 2 condition चेक करने पड़ेगा, कितना production करना है, उसके लिए 2 condition है, पहली condition, पहले ही लिखना, mc is equal to mr, और दूसरी condition क्या है, MC कर कट MR फ्रॉम बिलो अब मुझे आप बताईए अब हम बात कर रहें बेटा PC PC यानि किस चीज की बात कर रहें हम बात कर रहें perfect competition की perfect competition में price marginal revenue MR कर कैसा रहता perfect competition में अब भी बताए मैंने आपको उपर ऐसा रहता है तो चलिए हम marginal revenue कर बनाने की कोशिस करते हैं लीजे सर marginal revenue कर हमने बना लिया सर लीजे हमने marginal revenue कर बना लिया इसको मैं नाम दे देता हूँ price is equal to marginal revenue is equal to average revenue इसको भी price is equal to marginal revenue is equal to average revenue is equal to price, is equal to marginal revenue, is equal to average revenue चली जिए मैंने बढ़ना दिया अब दूसरी condition क्या है MC curve cut MR from below MC curve कैसा रहता है याद करो MC curve Nike के sign जैसा रहता है तो भाईये काटिये काटिये सेट हर केस में काटो सर ये वाले point पे आपको produce करना है इससे ना ही कम ना ही इससे जादा इस पे produce करना है तो भाईये ये आ गया आपका optimized production इतना production आपने करना चाहिए अब आपने क्या करना है यहाँ पर एक line draw करनी है ठीक है? एक line draw करेंगे बटाब इतना production करना है खतम भाईया वाई आपको कितना production करना है उसके लिए ये condition चेक करने MC is equal to MR and MC curve cut MR from below खतम भाई MC curve निकालना सीख लिया था हमने Nike जैसा MR curve अब भी देखा सर परफेक्ट competition की बात कर रहे हैं इसलिए MR is equal to AR is equal to demand is equal to price ऐसा है अब अब आगे बढ़ते हैं बेटा मुझे बताओ same अपन यहाँ पर भी draw कर लेते हैं यहाँ पर भी optimize कर लेते हैं सर इतना production करना ना ही इससे कम ना ही इससे जादा क्योंकि सर इसके बाद cost जादा है revenue कम है और इससे पहले और जादा revenue अन करने की possibilities थी सर अब इस पर profit हो रहा है या loss हो रहा है यह चेक करने के लिए profit या फिर loss चेक करने के लिए आपको average cost और average revenue चेक करना पड़ेगा तो भाईया यह कितना production करना है उसकी condition है यह है production की condition profit and loss की condition चेक करिए क्या है profit and loss की condition to check profit and loss compare AR and AC बेटा आपने AR और AC निकाला है आपने AR और AC निकाला है बेटा AR तो आपके पास यहीं पर आपको average cost curve निकालना है सबसे पहले मैं निकालूंगा normal profit के case में ज़रा चेक करीगा normal profit के case में मैं क्या करने वाला average cost curve let's say this is your average cost तो सर अब आपको सबसे पहले production optimization करना है कि भाया कितना आएगा कितना maximum production करना है MC is equal to MR and MC curve cut MR from below इतना quantity produce करना सर अब profit हो रहा है या loss हो रहा है यह चेक करने के लिए आपको average revenue average revenue और average cost को compare करना है जहाँ पे average cost और average revenue देखो यहाँ पर average cost भी इतना ही है average revenue भी इतना ही है तो सर इसको बोला जाता है normal profit तो normal profit कब होता है when average cost is equal to average revenue सर आ गया optimization यानि इससे ज़ादा production नहीं करना है इससे ज़ादा production नहीं करना है इससे कम भी नहीं करना है क्योंकि बेटा इससे ज़ादा production करने गया तो तेरा revenue लेट से इतना आएगा और तेरी cost इतनी आएगी लेट से तु यहाँ पर produce करने गया तो तेरी cost इतनी आएगी इतनी और तेरा revenue इतना आएगा तो इसके आगे produce नहीं करना maximum कितना produce करना वो बताएंगे तुझे Done अब loss की बात करते है मैटा normal loss की बात कर रहा है अभी shutdown की बात नहीं करते है सिर्व normal loss की बात करते है normal so let's say this is cost अभी यह white line पे देखेगा बेटा यह white line पे ज़रा देखेगा इस white line को अगर आप गौर से देखेंगे तो आपका cost आ रहा है इतना और आपका revenue आ रहा है इतना तो यह हो गया बेटा आपका loss यह हो गया loss shut करना या नहीं करना वो अलग बात है वो देखते है पंद्रा मिनिट बस पंद्रा मिनिट में हो जाएगा सर profit है या loss है कैसे पता चला average revenue और average cost को compare करा सर cost जादा है revenue कम है सर loss हो रहा है shutdown करना के उसके लिए अलग condition है वो चेक करते हैं है वो भी condition चेक करी है तो यह हो गया भी यह फटा फटा आपका ठीक है इसके notes भी आपको दिख जाएंगे मिल जाएंगे अब सर अपन super profit की बात करते है super profit कब होता है सर super normal profit तब होता है when average revenue is greater than average cost बताता हूँ बिटा तुमारी doubt clear करता हूँ यह मत तुमारी doubt clear करता हूँ 2 minute पहले मैं यह पूरा का पूरा निक्ताल दो सर वापस से तीनों case के अंदर मैं क्या कर रहा हूँ बस यह last set है अपना फिर तो भाईया और कुछ है ही नहीं फिर तो repetition है भाईया यह क्या है तुमारा हम short run में सरी हम perfect competition में तो price is equal to mr is equal to ar सर price is equal to mr is equal to ar सर price is equal to mr is equal to ar हो रहा है उसके बाद सर production कहां पर रोग देना सर उसके लिए condition चेक कर रही है mc is equal to mr repeat कर रहा हूँ दोस्तो repeat कर रहा हूँ नए-नए case के साथ ताकि concept भी recap हो जाए और साथ-साथ conditions भी अपन चेक कर लें सारी के सारी तो सर कितना production करना production कहां पर stop करना वो अपने को पता चलेगा mc is equal to mr से marginal cost is equal to marginal revenue से दोनों का रोग अपने चेक किए है अब सर अपने देख लिया normal profit के case में क्या होता है average cost is equal to average revenue फिर सर loss के case में क्या होता है average cost जादा है shutdown point अभी discuss करना बाकिए है चलिए सर अभी अपन बात करते है super profit की super profit का देखिए कैसा रहता है इसको economic profit भी बोला जाता है सर अब ज़रा चेक करिए चलिए white line याने optimum production के उपर क्या हो रहा है आपका cost आ रहा है इतना cost आ रहा है कम average cost कम है average revenue जादा है आप super profit earn करने दोस्त आप super profit earn कर रहा है हाँ shutdown अलागे न अभी करते हैं अपन shutdown अलागे यह super profit represent हो रहा है this is the condition of super profit सर अभी loss but shutdown पहले loss and shutdown discuss करते है loss भी हो रहा है shutdown भी हो रहा है वो condition चेक करते हैं तो सर let's say this example सर यह वाले example में अगर आप check करेंगे तो भाईया आपका cost इतना आ रहा है यह वाले output के उपर यह वाले output वाली line पर cost इतना आ रहा है revenue इतना है तो भाईया इतना loss है पर धन्दा बंद करना या नहीं करना उसके लिए आपको compare करना पड़ेगा average variable cost and average revenue को तो चलिए average variable cost के graph को भी इसके अंदर डाल के देखते है average variable cost के graph को भी डाल के देखते है average variable cost ग्राफ आपका let's say ऐसा है let's say तो भाईया अब आपको चेक करना है कि क्या यह white line के उपर आपका average variable cost कवर हो रहा है? नई सर average variable cost भी recover निया हो वो भी जादा है मेरा revenue तो इतना कम है कि सर वो total cost और recover करी नहीं पारा average cost भी recover नहीं कर पारा धन्दा बंद करो सर धन्दा बंद करो यह धन्दा बंद करना पड़ेगा तो भाईया यह है shut करना है यहाँ पर धन्दा शट करना पड़ेगा जो गया average cost average variable cost marginal cost अब सर धन्दा शट करना पड़ेगा आपको shutdown लेकिन एक case है जाँ शट नहीं करना पड़ेगा वापस से repeat हो रहा है दोस्त सर यह दिया आपकी cost क्या cost recover हुई आपकी नहीं sir cost recover नहीं हुई धन्दा बंद करना है या नहीं करना है उसके लिए देखना है variable cost recover हुई है या नहीं तो चलिए चेक करते है मेरी variable cost recover हुई है या नहीं सर लेट से this is my variable cost just for instance ऐसी बना देते हैं तो सर अगर आप चेक करेंगे average variable cost और average revenue को चेक करेंगे sir इस point के उपर तो आपको पता चलेगा average variable cost तो recover हो गई setup की average variable cost कम है इस point पे average revenue जादा है धन्दा चला लॉस तो हो रहा है पर variable cost तो recover हो गई धन्दा तो चलने यह सर यहाँ धन्दा चलेगा आपका यहाँ चलाना पड़ेगा आपको marginal cost, average, total cost, average variable cost यहने average revenue हो यह तो पीटा समझ में है 6 scenario उठाया अपने यही सेम 6 scenario अपने को perfect competition के बाद monopoly and monopolistic competition में करना है सर difference क्या रहेगा यहाँ पर price is equal to MR is equal to A की curve हो रहता है यहाँ पर अलग-अलग curve split होंगे अगर आपको हलका-अलका सा भी अपने पड़ रखा है तो आपको बहुत easily समझ में आया होगा सर यहाँ पर तो आपको बंद करते ना चाहिए धन्दा यहाँ पर दंदा चलने दीजिए सर यहाँ पर मैंने super profit बताया आपको यह वाला area super profit represent करता है आए सर अब अपन बात करते है monopoly के अंदर same चीज monopoly के अंदर अपन करके बताते है बहुत easy है सर monopoly में difference किस चीज़ का है बस 5 minute करे गया है खतम होगे आपका सर monopoly में किस चीज़ का difference है सर monopoly में difference यह है कि this is this is your हाँ सर एक बार देख लिए सर यह है आपका average revenue is equal to price is equal to demand और इस बार marginal revenue अलग है इस बार यह चीज़ अलग है मैंने आपको सिखाई है मैंने भी आपको थोड़ी दर पहले बता है था अभी कैसा लग रहा है आचल अब समझ में आ रहा है आपको आचल अब समझ में आ रहा है अब समझ में आ रहा है आचल चलिए 10 minute कर रहे गया फटा फट कोपरेट करिए चलिए सर बस यहां पर क्या हुआ कर्व अलग है सर कंडिशन वही है MC is equal to MR and MC curve MR from below भाईया अब मैं बना रहा हूँ MC curve MC कैसा है सर नाइकी अब ज़रा चेक करो सर MC is equal to MR कहां पर हो रहा है ये वाले point पर हो रहा है सर ये वाले point पर हो रहा है चलिए तो इसको बोलते हैं MC लो भाईया बना दिया यहाँ पर वो white line बना देता है पर कि वह इत्ता output प्रोड्यूस करना है अपने को एक मिनिट में एक मिनिट भी नहीं लगेगा सर ये आगे आपका optimization पर बनाप मिनिट लगेशन लगेशन लगेशना है चलिए सर अभी normal profit हो रहा है या normal loss हो रहा है यह normal profit हो रहा है यह normal loss हो रहा है यह क्या हो रहा है उसके लिए आपको क्या चेक करना पड़ेगा भया सबसे पहले तो optimization के लिए मैंने mc is equal to mr and mc curve cut mr from below चेक कर लिया अब profit और loss के लिए मैं को क्या चेक करना है average cost and average revenue को चेक करना है तो चलिए मैं सबसे पहले normal profit बनाता हूँ normal profit पे सबसे पहले मुझे average cost डालनी पड़ेगी let's say better this is my average cost let's say something like this something like this ठीक है हो सकता थोड़ी अलग भी भने तो sir क्या ये वाले point पे ये वाले point पे देखेगा ये वाले point के ओपर आपका average cost भी इतना है और आपका average revenue भी इतना है तो भईया यहाँ पे आपका average cost ये average cost है तो क्या मैं कह सकता हूँ average cost is equal to average revenue दिखने के लिए थोड़ा अजीब लगता है graph दिखने के लिए थोड़ा graph अजीब लगता है पर इसी तरीके से होता है normal profit हुआ दोस्त how to do this in notebook भी मुश्किल है वो तो ना मुम्किन है मैं आपको दे दूँगा न graph सर अब loss चेक करना है चलिए जी loss चेक कर लेते हैं सर पहले तो optimization चेक कर लिए mc is equals to mr and mc curve cut mr from below अब profit and loss के लिए आपको क्या चेक करना है cost और average revenue let's say this is your average cost अब ज़रा चेक कर लिए white line के साथ intersection के उपर क्या हो रहा है सर white line के साथ intersection पे आपका revenue आ रहा है इतना और आपका cost आ रहा है इतना सर यह हो रहा है आपका loss shutdown है यानि उसके लिए तो सर अलग condition है सर उसके लिए तो अलग condition है न बिल्कुल उसके लिए बिल्कुल अलग conditions चेक करनी है तो यह यहाँ पर आपका loss हो गया loss क्यों है because your average cost is more than average revenue अरे यह हुआ क्या समझा करें तुमको sir loss खेल गया है done sir अभी next condition देखो जो दी आपन उसी इसका आपके बना पाएंगे super profit के sir super normal profit का बनाने की कोश्चिस करते है check करते है let's say sir यह sir इस पर अभी देखिए white line पर revenue और white line के उपड़ white line के उपड़ cost यह रही और white line पर revenue कितना यह है sir तो भाईया since since your average यहाँ पर कहा लिखो average revenue is greater than average cost super profit आ जागे यहाँ पर लिखते थे next है loss and shutdown तो भाईया loss दिखा हो सबसे पहले तो भाईया यह मैंने loss दिखा दिया loss कैसे दिखा है sir आपने यह देखिए sir मेरा revenue इतना है और मेरी cost recovery नहीं हुई तो sir lost हो रहा है लेकिट shutdown करना या नहीं करना उसके लिए average variable cost चेक करना पड़ेगा let's say मैं average variable cost यहां पर निकालता हूँ कंसा color बचा है color ही खतिम हो रहे है сам चली मैं average variable cost निकालता है let say average variable cost ऐसी है कुछ let's say वो लख-भख ऐसी ही रहती है sir देखते हैं यहां पर आपने to sir average variable cost पि recover नहीं कर पा है sir आपने toplar age variable cost पि recover नहीं करी शट करो शट कर तो मैं नहीं बता सकता कृष्णा उसके लिए मैंने आपको बोला है regular lecture देखना हम आपको मेरे revision lecture में जाना पड़ेगा revision lecture मैंने इसके लिए सबको बोला था कि जिसका पूरा हो चुका है वो graph marathon में आएगा उससे पहले graph marathon में आने से पहले उसको सारी चीज़े complete करनी optimization हर एक के लिए नहीं है मैंने इसलिए बोला था आपको अगर आपका सारा हो चुका है तब ही आप इस चीज़ को समझ सकते है demand supply तक तो वैसे भी सब कोई समझ जाता है production भी हो जाता है आपको यह optimization के लिए definitely chapter number 6 तक पहुचना पड़ेगा मिरसा तुमेर साथ attempt करना हो जाएगा तेरा वो बताना ना मुम्किन है भी ठीक है सर यह हो गया अभी shutdown करना है सर चेक करते हैं shutdown याने कि loss हो रहा है loss का situation ऐसा सर अपने cost भी recover नहीं करी this is your average cost look at this your average cost is this much and your revenue is this much आपका revenue कम है नीचे है सर और cost जादा है लेकिन अभी यहाँ पर क्या बोकर shutdown नहीं है याने आपने average variable cost recover करेंगे let's see let's say this is your average variable cost तो now if you see your average variable cost is this much your average revenue is this much सर loss तो हो रहा है पर धन्दा चलाओ क्योंकि इतना पाट आप रिकवर कर पा रहे है तो यह सारी conditions हो गई और same चीज आपको monopolistic competition में करनी है यहाँ पर कर steeper था वाँ पर कर flatter है it is as simple as that अब last set कर लेते हैं अपन 2-3 minute के अंदर पूरा का पूरा कर लेते हैं अब आप लोगों का एक quick में क्यों करवा रहा हो ताकि आपका quickly revision हो जाए business cycle के तो एक भी graph नहीं है वो तो मैं ऐसे time pass के लिए किया था रुको ना रुको ना रुको ना बेटा सर अभी अपने को वापस से सेम चीज़ करनी है लेकिन इस बार जो आपका curve रहेगा वो इस बार थोड़ा flatter रहेगा ठीके ऐसा रहेगा सर flatter रहेगा स्टीपर नहीं है सर flatter रहेगा इस बार और सर ये marginal revenue कर वो तो उतावला है सर वो तो जल्दी उतरेगा उसको चड़ना भी जल्दी उसको उतरना भी जल्दी है जी सर अब profit है या loss है उससे पहले production optimization optimization की दो condition mc is equal to mr and mc cut mr from below आईए check करते हैं दिख रहा है कि ये color दिख रहा है कि तुमको दिख रहा होगा नहीं दिख रहा होगा तो yellow उठाता हूं ये रहा तुमारा marginal cost कर तो सर अब आपको क्या करना पड़ेगा when mc is equal to mr मैं लिखना भूल गया this is your average revenue is equal to price is equal to demand and this is your mr तो mc is equal to mr कहां पर हो रहा है सर ये वाले point पर खिच के लिए जाओ ये point उपपर सर ये आगया आपका optimization optimum production glitch नहीं है बटा अब वही है इसके लिए same चीज करने है अपने को normal loss अब टेंशन ना लो मैं आपको इसका पूरा graph दे दूँगा आए सर अभी normal की बात करते है normal profit कब होता है मुझे एक बात बते है normal profit कब होता है आपका सर नॉर्मल profit तब होता है when normal profit की condition क्या है सर when average revenue is equal to average cost चली average cost निकालता है let's say this is your average cost तो यहाँ पर अगर आप चेक करेंगे तो आपका average cost और average revenue दोनों एक ही है this is condition of normal कैसे सर पता करा देखो यह white line के उपर average cost और average revenue सेम है आईए सर आगे चलके देखते हैं दो मिएट बेटा खतम कर देए loss हो रहा है loss हो रहा है यानि क्या आपकी cost recover नहीं कर पारे let's say this is your cost this is your average cost तो बेटा अगर आप चेक करेंगे तो आपकी average cost white line पे इतनी आ रही है और आपका revenue कम हा रहा है तो आप bear कर रहे है loss sir loss क्यों हो गया because your average revenue is less than average cost sir loss हो गया sir profit करके बताओ super profit करके बताओ ठीक है super profit की situation क्या है एक मिट बेटा super profit की condition क्या है sir average revenue is greater than average cost चलिए sir average cost बनाने की कोशिस करते है let's say this is your average cost so if you check at this point आपकी cost इतनी है और revenue इतना है so you made this super profit sir अब तो कुछ नहीं है अब तो कच्छराई है ना sir अभी loss है और shutdown नहीं करना है loss है और shutdown नहीं करना है तो पहले loss दिखाओ loss दिखा दो भाईया देखो यह रहा मैंने cost recover नहीं कर पाए मेरी इतनी मेरी cost है इतना मेरा revenue है लेकिन shutdown नहीं करना याने average cost recover हो रही है average variable cost recover हो रही है let's say average variable cost का यह से रिखाओ यह रही है let's say this is your average variable cost तो sir अगर आप check करेंगे तो आपकी average variable cost तो recover होगे sir आपकी average total cost रिकवर नहीं हुए पर average variable cost रिकवर तो धंदा चला ले sir last वाला है आपको loss हो रहा है और shut भी करना है loss हो रहा है और shut भी करना है तो सबसे पहले loss करवाओ इसका yellow sir loss करवा दिया this is your average cost देखो आपकी cost इतनी है आपका revenue इतना है loss हो रहा है और धंदा भी बंद करवाओ इसका तो sir यह variable भी recover नहीं कर पाएगा let's say sir this is the point तो अब यहां पर देखा आपका variable इतना है आप variable भी recover नहीं कर पाएगा बेटा शट कर दो business ने मांगने दो ना party तो सब मांग सकते है sir मुझे अब बताओ सब समझ में आया क्या सब समझ में आया क्या optimization के 18 case देख लिए अपन ने अठरा तरीक से optimization मारा याने हर case में optimize भी किया mc is equal to mr pay line draw करी फिर average revenue और average cost को compare किया average revenue एक horizontal line रहती है parallel to x-axis in case of perfect competition steeper line रहती है monopoly में और flatter line रहती है यहां पर और monopoly monopolistic competition के case में margin revenue अलग होता है बाकी के case में वह equal हो जाता है सारे के सारे अपने clear कर लिए आपको इसका graph मिल जाएगा मेरी तरफ से बेटा last देखलो business cycle का 10 second के अंदर business cycle बेटा SE भी हो सकती है ठीक है business cycle SE भी हो सकती है ठीक है business cycle SE भी हो सकती है याने कि business cycle के अंदर कोई एक specified rule नहीं है बस आपको यह चेक करना है contraction के बाद expansion expansion के बाद contraction there is a set of alternative expansion and contraction in aggregate economic activity इसको बोला जाता है business cycle तो बेटा everything is done now we have prepared almost almost 85 to 87 graphs ठीक है 85 to 87 graphs बनाए बीच के दो eliminate के 83-85 graphs बनाए आपने और जिससे पूरा का पूरा syllabus अपना hold में आच चुका है ncq point of view के इसाब से optimization के इसाब से इसको देखने के बाद अब आपको सारे graph और सारे book सारा concept समझ में आ जाएगा वापस से recap हो जाएगा न्यूमेरिकल में भी आपको बहुत जादा मज़ा आएगा जी ओओ ओन सेकेंड किंक ट्रै गया येस थैंक्यू किंक मैंने बनाया क्यों नहीं यहाँ पर जी चलिए किंक का भी बना लेते हैं येस थैंक्यू सो मच एक लास्ट ग्राफ है बेटा किंक का देख लेते हैं कुछ नहीं है वो किंक के अंदर बेसिकली दो टाइप की इलास्ट ग्राफ है वो बता देता हूँ मैंने सोचा उसका बनाया था एक्चुली क्या है मैं सुबह सबके नाम लिख कर आया था तो मैं कुछ जादा सोचने की जरूत नहीं जो नाम लिखा रहते है था हेटिंग में बस वही मैं बना रहता तो किंक वाला भूल गया था किंक में कुछ नहीं है बेटा यहाँ पर दो अलग-अलग यह less elastic है sorry यह more elastic है यह less elastic है आप जब price reduce करते हैं आपको पूरा का पूरा market follow करता है आप price बढ़ाते हैं market आपको follow नहीं करता है इसलिए यहाँ पे dual elasticity आती है price जब आप बढ़ाते हैं oligopoly का special feature है कि जब oligopoly याने की कम लोग तो जब सारे के सारे competitor हैं बैठे उसमें से एक competitor price कम करता है तो हर कोई price कम करता है और अगर कोई price बढ़ाता है तो हर कोई जादा price नहीं बढ़ाता है क्योंकि price rigidity है हमाँ ठीक है price rigidity है बेटा kink के अलावा म oligopoly मैं तो एक ही दिखाता हूं मैं king kawala ही दिखाता हूं जी हो गया done तो यह आपका oligopoly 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 जी sir now this part is done and अब बेटा chain की नींद आए गया आपको और chances होना है तो जाग जाओ जीतने इंद्रज हो जाईए जो हमारे customers नहीं होते हैं वो भी customer हो जाते हैं इसलिए king काता है जी sir जब आप price reduce करते हैं अगर मानलो किसी एक बंदे ने price reduce किया है तो सारा का सारा market उसके पास चला जाएगा इसलिए उसके पास ना market जाए इसलिए हम हमारा भी price reduce करते हैं पर अगर मानलो अगर किसी ने price बढ़ा दिया तो उसका price बढ़ गया है मेरा price comparatively उससे कम ही है कल भी आई थी इसी वक्त गोडाउन से आके सच में सार अब चैन की नीन आए कि thank you so much यह बहुत एक wonderful graph रहा आप लोगों के साथ आपकी कृपा से मजा आ गया चले जी दोस्तों अब सोते हैं सोते हैं as in बस आज हमने पूरा निपटा लिया इसको चैन से शांती से सुकून से done हैंसा खतम करते हैं